स्टार्ट है क्या? Okay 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 okay, hello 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 बेटा, आई एम ऑडिबल? बेटा I am audible, visible? Sorry for late, क्योंकि लेट तो नहीं है बट नया सिस्टम है थोड़ा सा, ठीक है, नया स्टूडियो है थोड़ा सा, ठीक है, हाँ चीज़ें डिले हो गई। हाँ बेटा, good afternoon all of you, good afternoon, good afternoon, good afternoon, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो, सुन पा रहे हो, ये बताओ। अब स्क्रीन आई है मेरे पास, बिल्कुल देख पा रहे हो, सुन पा रहे हो। तो बेटा स्टार्ट करते हैं HUMAN HEALTH and DISEASE, ठीक है। थर्टी मिनट डिले हो गया बट कोई बात नहीं, ठीक है। एकदम इसको क्रिस्प तरीके से एकदम NCERT लाइन वाइज लाइन आपके ब्रेन में सेट करेंगे, ठीक है। टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, पहला लेक्चर था, ठीक है। थोड़ा सा कहते हैं ना स्टार्टिंग करते हैं तो एक लगता है ना टीका लगाते हैं, काला टीका, तो वो डिले का टीका लग गया, कोई नहीं। अब सारे लेक्चर एकदम ठीक है, वो, अ, सेकंड अपने से होंगे तो बहुत बढ़िया तरीके से होंगे, ठीक है। तो स्टार्ट कर रहे हैं बेटा। सबसे पहले मैं बता दूं आज HUMAN HEALTH AND DISEASE ही मैंने पहले क्यों उठाया, ठीक है। ऑलरेडी क्रैश कोर्स के अंदर ये मेरा लेक्चर बचा हुआ था, किसी कारण से रोक दिया गया था, जो भी समझो, ठीक है, ठीक है। आगे मैं कंटिन्यू नहीं कर पाया तो, अ, बच्चों से मैंने कहा था इसको या तो मैं यूट्यूब पर कराऊंगा, ठीक है, या कहीं ना कहीं मैं कराऊंगा। तो इस सीरीज को मैंने स्टार्ट ही यहां से किया है और मेरे क्रैश कोर्स के जो बच्चे थे ना उनको डेडिकेटेड है। इसको बहुत बेहतर तरीके से कराने वाला हूं, NCERT लाइन वाइज लाइन कराने वाला हूं। मैक्सिमम सारे PYQ 23 से लेकर के बैक, ठीक है, वो सारे इसमें कवर्ड होंगे, पर PYQ मोस्टली लास्ट में होंगे। क्लियर है बिल्कुल? तो स्टार्ट करते हैं बेटा। आपका जो दिल और आग लगा रहे हो ना, बस यही तो एनर्जी चाहिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। Okay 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 okay, ठीक है, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो आज का टारगेट समझ ही गए हो आप, HUMAN HEALTH AND DISEASE। NCERT हम लाइन वाइज लेंगे, कंसेप्ट छोड़ेंगे नहीं, कंसेप्ट एक भी छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। डायग्राम, फ्लो डायग्राम और PYQ सभी कुछ कवर करने वाले हैं। तीन घंटे का टाइम मांग रहा हूं आपसे, ओनली थ्री आवर्स, ठीक है। टाइम देख लो, फोर फोर्टी हो रहे हैं, ठीक है। कोशिश करूंगा इसको मैं अप्रोक्सीमेटली एट फोर्टी फाइव तक एंड कर दूं, ठीक है। और ये है जिसका बिल्कुल भी नहीं किया है ना, जीरो लेवल पर है, उसको भी NCERT की एक एक लाइन क्लियर हो जाएंगी, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। क्लियर है? हाँ बेटा, तो आज कवर क्या क्या करने वाले हैं एक मिनट देख लो। टारगेट क्या क्या होगा। तो कॉमन डिसीज इन ह्यूमन पर सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो आए हुए हैं ना वो इम्यूनिटी से आए हुए हैं। तो पहले मैं इम्यूनिटी वाला पार्ट अक्सर कर, कराता भी हूं, तो पहले मैं इम्यूनिटी कवर करूंगा यहां पर, और इम्यूनिटी कवर करने के बाद हम कॉमन डिसीज से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। एड्स कवर करेंगे, कैंसर कवर करेंगे और drugs and alcohol abuse cover करेंगे और चैप्टर को एंड करेंगे।
इम्यूनिटी इस चैप्टर का सबसे सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, ओलंपियाड हो या neet का एग्जाम हो, ठीक है। लगातार अगर क्वेश्चन कहीं पूछे गए हैं तो इम्यूनिटी से पूछे गए हैं, तो इसको एकदम स्ट्रांग तरीके से करना परफेक्टली। क्लियर है बिल्कुल? तो बेटा एक बार एनर्जी, एक जोश चाहिए मुझे आपका, ठीक है। एक बार एनर्जी और जोश एक बार दिखा दो, बस कंटिन्यू कर देते हैं। हाँ बेटा एक बार जबरदस्त एनर्जी और जोश चाहिए मुझे, बस एक बार जबरदस्त एनर्जी और जोश। ओके, कमेंट वहाँ नहीं दिख पा रहे मुझे प्रॉपर, तो एक बार बस देख लूँ आपके कमेंट क्या है। एनर्जी जोश दिखा पा रहे हो नहीं दिखा पा रहे? बहुत बढ़िया, सुपर, बिंदास बिंदास। I am starting from zero, चिंता मत करो यार, जीरो से हीरो बनाएँगे, पक्की बात है, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे सबसे पहले व्हाट इज इम्यूनिटी। भाई प्रतिरोधकता है क्या, ठीक है, इम्यूनिटी है क्या? वैसे इस लॉकडाउन ने, इस कोरोना के टाइम ने सबको सिखा दिया है कि इम्यूनिटी है क्या। समझना मेरी बात, रोगों से लड़ने की क्षमता, या कह सकते हो आपका प्रोटेक्टिंग शील्ड, जो आपको डिफरेंट टाइप के infection like bacteria, virus, different type के पैथोजन के इंफेक्शन से आपको प्रोटेक्ट करता है। और आज की डेट में हर इंसान अवेयर भी हो रहा है व्हाट इज इम्यूनिटी, ठीक है। आप कह सक-, कह सकते हो बॉडी की वो एबिलिटी, बॉडी की वो एबिलिटी जो डिफरेंट टाइप के पैथोजन से आपको प्रोटेक्ट करती है, उसको इम्यूनिटी बोलते हैं। क्लियर है बिल्कुल? क्या बोलते हैं उसको? इम्यूनिटी। क्लियर बिल्कुल? प्रतिरोधकता। क्लियर है? तो बेटा हम इम्यूनिटी की बात कर रहे हैं, तो overall ability of host to fight the disease causing organism, ठीक है, लाइक बैक्टीरिया, वायरस एटसेट्रा, ठीक है, confirm by the immune system is called immunity. तो अब यहाँ आपको टू टाइप की इम्यूनिटी पर हम टारगेट करने वाले हैं। सबसे पहला हमारा टारगेट होगा यहाँ पर नंबर वन, पहला टारगेट ले रहे हैं हम सबसे पहले number one innate immunity, number one हम लेंगे इन्नेट इम्यूनिटी, और नंबर टू यहाँ लेंगे हम एक्वायर्ड इम्यूनिटी, ठीक है। इन्नेट इम्यूनिटी और एक्वायर्ड इम्यूनिटी, समझना मेरी बात बिल्कुल। पहला टारगेट आपका इन्नेट इम्यूनिटी है और दूसरा टारगेट आपका एक्वायर्ड इम्यूनिटी है। इन्नेट क्या होती है सर? बेटा इन्नेट का मतलब जो जन्म से, बर्थ होते ही गॉड गिफ्ट है, बर्थ होते ही आपको जो मिलती है वो इन्नेट इम्यूनिटी है। बाय बर्थ आपको जो मिली हुई है वो इन्नेट इम्यूनिटी है। और जो आप अर्थ पर आते हो, ठीक है, और आप जो डिफरेंट तरीके से एक्वायर करते हो वो एक्वायर्ड इम्यूनिटी है, ठीक है। जन्म लेने के बाद जो आप लेते हो वो एक्वायर्ड है और बाई बर्थ है वो इन्नेट है। क्लियर है? तो सबसे पहले मैं बात करूँगा व्हाट इज इम्यूनिटी, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, इन्नेट और एक्वायर्ड। अगर मैं इन्नेट की बात करता हूँ, पहले बोल दे रहा हूँ, कुछ फ्लो डायग्राम मैंने पहले से प्रिपेयर्ड किए हैं क्योंकि कंसाइज करना है, कम टाइम में कवर करना है। कुछ फ्लो डायग्राम मैं खुद बनाऊँगा जहाँ समझाने की जरूरत पड़ेगी। क्लियर है? NCERT लगभग लगभग मैंने पूरी उठा ली है, ठीक है, जहाँ जरूरत नहीं थी लास्ट में वहाँ छोड़ा है, वहाँ से कॉपी पेस्ट किया है, पर NCERT फुल्ली कवर्ड है, फुल्ली कवर्ड है। क्लियर है बिल्कुल? तो इससे बाहर क्वेश्चन तो नहीं जाएगा, ठीक है।
इन्नेट का मतलब है जो बर्थ से आपको मिली है, एक्वायर्ड का मतलब है आफ्टर बर्थ आप जिसको एक्वायर कर रहे हो। क्लियर है? अगर मैं इसको लाइन ऑफ डिफेंस की बात करता हूं तो जो इन्नेट इम्यूनिटी है वो नॉन स्पेसिफिक होती है, जबकि एक्वायर्ड की अगर बात करते हैं ना वो स्पेसिफिक होती है, क्योंकि जन्म लेने के बाद आप उसको एक्वायर करते हो। क्लियर है? अगर मैं इन्नेट की बात करता हूं या लाइन ऑफ डिफेंस की बात करता हूं तो मैंने अक्सर कर बोला भी है, आपने मूवी देखी होगी बाहुबली, ठीक है, उसमें प्रोटेक्टिंग सिस्टम बनता है, किले के चारों तरफ दीवारें बनाई जाती हैं, उनको बोल सकते हो first line of defence, second line of defence और third line of defence. First, second और थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस। अगर फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस की बात करता हूं, समझना मेरी बात, अगर फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस की बात करता हूं मैं, ठीक है, तो उसमें क्या आएगा, सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस में क्या आएगा और थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस में क्या आने वाला है। क्लियर है बिल्कुल? हाँ, तो टोटल इम्यूनिटी को हमने थ्री लाइन ऑफ डिफेंस में डिवाइड किया है, इन्नेट को फर्स्ट एंड सेकंड और एक्वायर्ड को थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस। ठीक है, अगर मैं इन्नेट इम्यूनिटी की बात करता हूं जो नॉन स्पेसिफिक है, चाहे गधा हो या घोड़ा, सबके लिए वो काम करेगी। ठीक है, मतलब बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजुआ, कोई भी पैथोजन हो, सबसे आपको प्रोटेक्ट करेगी, वो नॉन स्पेसिफिक है। फर्स्ट और सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस में मैंने इसको डिवाइड कर दिया है। NCERT ने फर्स्ट और second line of defence term use नहीं किया। ठीक है, अब मैं फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस की बात करता हूं, एक्सटर्नल होता है, second line of defence internal होता है। ठीक है, जैसे मैंने बताया था ना, जब भी कहीं कहीं जैसे बाहुबली मूवी में दिखाया है कि भल्लाल देव, ठीक है, और कालिके से फाइट होती है, ठीक है, तो भल्लाल देव और बाहुबली मिलके कालिके से फाइट करते हैं। ठीक है, तो देखा होगा ना, पहले सबसे पहले फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस बनाया जाता है जिसमें कोई भी आए, चाहे गधा हो या घोड़ा हो, समझ रहे हो ना, किसी भी टाइप का अटैकिंग एजेंट हो, जो टकराएगा पहले, वो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है, जो सबके लिए समान है, इसलिए उसको हमने, समझ रहे हो, नॉन स्पेसिफिक में रखा है, पर एक्सटर्नल है, बाहर है। और second line of line of defence internal होता है। क्लियर है बिल्कुल? तो first line of defence external होगा, second line of defence internal होगा। ठीक है, अब एक्सटर्नल में क्या क्या आएगा, जैसे आपकी स्किन आती है, ठीक है, आपकी स्किन, डेड स्किन जिसमें केराटिन प्रोटीन प्रेजेंट होती है, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस। पता है आपको जो बर्निंग केस में लोगों की जो डेथ होती है, डेथ का मेन कारण क्या होता है? स्टेफाइलोकोकस ऑरियस का इंफेक्शन। सर ऐसा क्यों? यस, आपकी प्रोटेक्टिंग लेयर हट जाती है और स्टेफाइलोकोकस ऑरियस का इंफेक्शन हो जाने की वजह से लोगों का डेथ, डेथ हो जाती है। ठीक है, जलने से किसी की डेथ नहीं होती, क्योंकि प्रोटेक्टिंग लेयर, आपका फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस वहां से हट जाता है, इस वजह से ये प्रॉब्लम आती है। क्लियर है?
तो सबसे पहले बात कर रहा हूं भाई फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस जो एक्सटर्नल है, जिसमें हम फिजिकल और फिजियोलॉजिकल बैरियर की बात करेंगे। भाई कोई भी अटैक करेगा उसको कुछ बैरियर क्रॉस करने पड़ेंगे ना। हाँ, तो पहला बैरियर मिलेगा आपको फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस में फिजिकल बैरियर। फिजिकल बैरियर का मतलब है आपकी बॉडी की स्किन यहां से एंटर कर सकता है बॉडी के अंदर, समझ रहे हो, जो टोटल डेड लेयर है, केराटिनाइज है, या नोज से एंटर करेगा या एलिमेंट्री कैनाल से एंटर करेगा, समझ रहे हो ना मेरी बात। यानी कहीं से भी एंटर करेगा, या तो उसको स्किन का सामना करना पड़ेगा या उसको म्यूकस की एक लेयर का सामना करना पड़ेगा, समझ रहे हो ना मेरी बात, जो फिजिकल बैरियर में आते हैं। तो फिजिकल बैरियर में मैंने दो चीजें लिखी, एक तो स्किन लिखा है आपको याद रखना है आपको, और सेकंड याद रखना है आपको म्यूकस मेम्ब्रेन। म्यूकस मेम्ब्रेन जिसमें लाइसो, जिसमें क्या होता है, म्यूकस होता है, और म्यूकस के अंदर एक एंटीबैक्टीरियल सबस्टेंस लाइसोजाइम होता है। क्लियर बिल्कुल। तो इतना समझ में आया कि सर पूरी बॉडी की इम्यूनिटी को टू पार्ट में डिवाइड किया है, इन्नेट, एक्वायर्ड। अगर मैं इन्नेट की बात करता हूं जो जन्म से आपको मिली हुई है, क्लियर है बिल्कुल, इसको हमने दो लाइन ऑफ डिफेंस में डिवाइड किया, फर्स्ट एंड सेकंड। एक्वायर्ड को थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस में डिवाइड किया। अभी एक्वायर्ड को मैं अलग करता हूं। फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस में दो बैरियर मिलेंगे, physical barrier and physiological barrier. Physical barrier में आपको दो सिस्टम मिलेंगे, एक तो स्किन मिलेगी आपको और दूसरा म्यूकस की मेम्ब्रेन या म्यूकस की लेयर मिलेगी जो प्रोटेक्शन का काम कर, करती है। और किसी भी पैथोजन का इंटरेक्शन सबसे पहले फिजिकल बैरियर से होता है। जब उससे इंटरेक्शन होगा तो जो फिजिकल बैरियर के सीक्रेशन होते हैं, भाई क्या है सीक्रेशन? म्यूकस है सीक्रेशन। क्या है? स्वेट है सीक्रेशन, टीयर्स है सीक्रेशन, समझ रहे हो। रोना भी जरूरी होता है, आंखों में आंसू आते हैं तो उसमें एंटीबैक्टीरियल सबस्टेंस होते हैं जो आपकी आंखों को डिफरेंट टाइप के इंफेक्शन से प्रोटेक्ट करते हैं। क्लियर है बिल्कुल। हाँ, कभी-कभी रोना भी जरूरी होता है, समझे? हाँ बेटा, तो समझ में आया ना। तो फिजिकल बैरियर, फिजियोलॉजिकल बैरियर, तो यहां तो क्लियर है फिजिकल। अब फिजियोलॉजी का कैसे याद रखोगे? बॉडी के सीक्रेशन, ठीक है, जैसे मैंने बताया सलाइवा आपके माउथ में रिलीज होती है, टीयर्स आपकी आंखों में रिलीज होते हैं, एचसीएल आपकी गट में रिलीज होता है। यहां जब सब चीजें रिलीज होती है ना बेटा, इनमें एंटीबैक्टीरियल सबस्टेंस लाइसोजाइम होता है जो एंटीबैक्टीरियल है, ये आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है, जो फिजियोलॉजिकल बैरियर का एग्जांपल है। क्लियर है? तो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस में physical barrier and physiological barrier. Physical barrier की अगर बात करते हैं तो डायरेक्ट शील्ड, और फिजियोलॉजिकल उससे निकलने वाले सीक्रेशन, जहां इंटरेक्शन होगा, फिजियोलॉजी होगी, ठीक है, तो फिजियोलॉजिकल बैरियर आ गए, ठीक है। अब बात सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस में आता हूं, तो second line of defence internal है, एक्सटर्नल है? नॉन स्पेसिफिक है, क्वेश्चन नहीं मिलेगा, नॉन स्पेसिफिक है पर एक्सटर्नल नहीं है, वो इंटरनल डिफेंस सिस्टम है। अगर मैं इंटरनल डिफेंस सिस्टम की बात करता हूं तो उसमें क्या आएगा भाई? उसमें, उसमें आएंगे सेल्यूलर बैरियर, ब्लड में मिलने वाले डिफरेंट टाइप के सेल्स। उसमें आएंगे बेटा इन्फ्लामेटरी बैरियर, इन्फ्लामेशन समझते हो, हिंदी में इन्फ्लामेशन को स्वेलिंग बोलते हैं, सूजन बोलते हैं। जब भी चोट लगती है, स्वेलिंग होती है, सूजन आती है, वो भी एक प्रोटेक्टिंग सिस्टम है, क्योंकि सूजन आने का मतलब है, चोट लगने का मतलब है वहां पर इन्फ्लामेशन हो रहा है। समझना मेरी बात, इंफ्लामेटरी फ्लूइड डिपॉजिट हो रहा है बेटा, ब्लड वेसल्स डायलेट हो रहे हैं, ब्लड की सप्लाई बढ़ रही है, जिसकी वजह से फैगोसिटिक सेल्स वहां पर आसानी से पहुंच पा रहे हैं और आपको प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। इसी में NCERT ने क्या कह दे रखा है, NCERT ने सेलुलर बैरियर की बात की है और NCERT ने साइटोकाइन बैरियर की बात की है। एडिशनल के अंदर मैं इंफ्लामेटरी बैरियर और फीवर और बता देता हूं मैं, ठीक है, क्योंकि फीवर आपको क्यों आता है भाई, फीवर इस वजह से आता है क्योंकि तो पैथोजन कुछ कह सकते हो ऐसे सबस्टेंस रिलीज करता है, समझो भाई अंदर जाएगा टॉक्सिक सबस्टेंस रिलीज करेगा, उसके काउंटर में जो डब्ल्यूबीसी होते हैं, जो सोल्जर्स हैं हमारी बॉडी के, वो भी कुछ सबस्टेंस रिलीज करते हैं, ठीक है। इन सबको आप एक तरीके से यूज कर सक-, कह सकते हो, it is a pyrogen, fever producing agent, समझना मेरी बात। तो फीवर कब आता है, जब कोई भी इंफेक्शन होगा फीवर आएगा, ठीक है। तो फीवर आना गलत बात नहीं है, फीवर इंडिकेट कर रहा है बॉडी में कुछ कमी है, बॉडी में कोई प्रॉब्लम है, बॉडी में कोई अटैक हुआ है, ठीक है। फीवर चला जाता है नेचुरली, वो बताता है कि अब बॉडी में जो भी इंफेक्टिव एजेंट था उसका सॉल्यूशन हो चुका है, क्लियर है। तो उस समय पुराने टाइम पर लोग एंटीपायरेटिक ड्रग नहीं खाते थे, ठीक है। आज की डेट में हम एंटीपायरेटिक ड्रग खाते हैं, समझ रहे हो क्यों? क्योंकि हम उन पैथोजन को मारने के लिए डिफरेंट एंटीबायोटिक यूज करते हैं। पहले के टाइम पर फीवर आता था, बॉडी का इम्यून सिस्टम उन पैथोजन से फाइट करता था, और फाइट करने के बाद जब पैथोजन का नंबर कम होता था फीवर अपने आप चला जाता था। सिंपल मैकेनिज्म था, ठीक है। बट आज की डेट में हम एंटीपायरेटिक ड्रग खाते हैं, क्यों? क्योंकि हम एंटीबायोटिक भी साथ में खाते हैं इन पैथोजन को किल करने के लिए, क्लियर। तो ये इंटरनल बैरियर है। सेलुलर बैरियर और साइटोकाइन बैरियर को मैं समझाऊंगा क्योंकि NCERT ने इसका जिक्र किया है, ठीक है। आगे बढ़ रहा हूं, ठीक है, NCERT हम लेके चल रहे हैं साथ में। Innate immunity is non specific question तो यहां मिलेगा, स्पेसिफिक है नॉन स्पेसिफिक है। पहले बता दिया it is a non specific. भाई इन्नेट इम्यूनिटी कैसी है? नॉन स्पेसिफिक है, non specific type of defence है। चलो ठीक है, एक बार समझ में आ गई। भाई बर्थ से आपके संग होती है, बर्थ से आपके संग होती है, ठीक है। इसमें अगर बैरियर की बात करता हूं, फोर बैरियर आएंगे। एक तो फिजिकल बैरियर आएगा, फिजियोलॉजिकल बैरियर आएगा, और मैंने बताया था फिजिकल बैरियर और physiological barrier first line of defence में इंक्लूड है, ठीक है, आप समझना मेरी बात। जबकि cellular barrier second line of defence में इंक्लूड है, समझ रहे हो। साइटोकाइन बैरियर और सेलुलर बैरियर ये सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस में इंक्लूड है।
क्योंकि second line of defence internal होता है, first line of defence external होता है। क्लियर है बिल्कुल? हाँ, अब तीसरा बैरियर आएगा इसके बाद, ठीक है, वो एक्वायर्ड इम्यूनिटी के अंदर आएगा, मैं आगे लेके चलता हूं, ठीक है। तो first line of defence, second line of defence समझ रहे हो ना, third line of defence acquired immunity. तो अब सेलुलर बैरियर की बात करता हूं तो यहां क्या मिलेगा आपको, सर्टेन टाइप ऑफ ल्यूकोसाइट, ठीक है, of our body like polymorphonucleated leucocyte P M L L, ठीक है, मतलब कह सकते हो पॉलीमॉर्फोन्यूक्लिएटेड लिम्फोसाइट, ठीक है, and monocyte and natural killer cell, ठीक है, it are types of lymphocyte in the blood as well macrophage in tissue can phagocytic and destroy microbes. इसको मैं अगर अपने फ्लो डायग्राम में कन्वर्ट करूं तो बहुत प्यारे तरीके से आप कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। सेलुलर बैरियर को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, आप डिवाइड कर सकते हो सॉरी, फैगोसिटिक सेल्स और non phagocytic cells, phagocytic cells और non phagocytic cells, non phagocytic cells और फैगोसिटिक सेल्स। NCERT साफ साफ बोलती है अगर हम फैगोसिटिक सेल्स की बात, नॉन फैगोसिटिक सेल्स की बात करते हैं तो यहां पर आएंगे natural killer cells, it is a types of leucocyte, ठीक है, ये फैगोसिटिक नेचर के नहीं होते, natural killer cell phagocytic nature के नहीं होते, हाँ, इसलिए नॉन फैगोसिटिक मैंने कहा। जबकि फैगोसिटिक नेचर की अगर बात करते हैं, फैगोसिटिक नेचर की बात करते हैं तो हमने आपको, ठीक है, फैगोसिटिक में आपको क्या क्या बताया, एक तो आपको ध्यान रखना है यहां पर, ठीक है, न्यूट्रोफिल्स, एक ध्यान रखना है आपको मोनोसाइट, क्लियर है बिल्कुल, न्यूट्रोफिल्स, मोनोसाइट और आप मैक्रोफेज कह सकते हो, टिश्यू स्पेसिफिक फैगोसिटिक सेल्स होते हैं, ठीक है। ब्लड में कौन से मिलेंगे, ब्लड के अंदर, ब्लड के अंदर और टिश्यू के अंदर, अदर देन ब्लड, ठीक है, एक्सेप्ट ब्लड, ठीक है। इसकी अगर बात की जाए तो ब्लड के अंदर आपको पता है दो टाइप के सेल्स मैंने बताए थे आपको ऑलरेडी, ठीक है, एक तो न्यूट्रोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स और दूसरे आपको ध्यान रखना है यहां पर, ठीक है, मोनोसाइट्स। अगर न्यूट्रोफिल्स की बात करते हैं तो न्यूट्रोफिल्स में भाई बोथ आर फैगोसिटिक और टिश्यू स्पेसिफिक, टिश्यू स्पेसिफिक, ठीक है, एक्सेप्ट ब्लड, ठीक है, टिश्यू स्पेसिफिक मैक्रोफेज, ये मैक्रोफेज हैं, ठीक है, जैसे example Kupffer cell, Kupffer cell liver में होते हैं, ठीक है, याद हो आपको कफर सेल कहां होते हैं, लिवर के अंदर होते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए तो मैंने ऑस्टियोक्लास्ट, कॉन्ड्रोक्लास्ट याद हो आपको, माइक्रोग्लियल सेल, डिफरेंट टाइप के फैगोसाइटिक सेल्स का नाम आपको याद कराया था मैंने, ठीक है। ये सारे सारे टिश्यू स्पेसिफिक, ठीक है, मैक्रोफेज है, टिश्यू एक्सेप्ट ब्लड, ठीक है, और सब जगह मिलते हैं, ठीक है। और ब्लड में अगर बात करते हैं न्यूट्रोफिल्स मिलते हैं और मोनोसाइट मिलते हैं, और न्यूट्रोफिल्स को ही हम बोलते हैं बेटा P M N L, polymorphonucleated lymphocyte, क्योंकि न्यूट्रोफिल्स मैंने बताया भी था आपको मैक्सिमम नंबर होता है इनका, इनके न्यूक्लियस में पॉलीमॉर्फिक कंडीशन मिलती है, बहुरूपता, पॉलीमॉर्फिक, ठीक है, यानी इनका न्यूक्लियस कह सकते हो इसमें फोर लोब भी होते हैं, फाइव लोब भी होते हैं, सिक्स लोब भी होते हैं, सेवन लोब तक हो सकते हैं, इसलिए इनके न्यूक्लियस में पॉलीमॉर्फिक कंडीशन है, ठीक है। मल्टी लोब न्यूक्लियस होता है इनका, multi lobed nucleus, so it's called PMNL, polymorphonucleated lymphocyte. तो ये सेलुलर बैरियर हो गए, internal second line of defence का पार्ट है, इंटरनल बैरियर है, इंटरनल सिस्टम है, नॉन स्पेसिफिक है, सबके अगेंस्ट काम करेगा, ठीक है। वापस आ रहा हूं, वापस आ रहा हूं बेटा, तो ये एक बात क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं साइटोकाइन बैरियर। तो साइटोकाइंस क्या होते हैं? लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आज की डेट में सबसे ज्यादा अगर कोई चीज यूज हो रही है तो साइटोकाइंस हैं, ठीक है। अब आगे साइटोकाइंस पर आ रहे हैं, ठीक है, देख लो, ठीक है। Virus infected cell secrete protein called interferons which protect non infected cell from further viral infection. आप समझना मेरी बात। तो अगर हम आगे बात करते हैं साइटोकाइन बैरियर, तो साइटोकाइन बैरियर में दो चीजें आती हैं, इंटरफेरॉन भी आते हैं और इंटरल्यूकिन्स भी आते हैं, ठीक है। तो इसमें इंटरफेरॉन और इंटरल्यूकिन ये इम्यून सेल मैसेंजर्स हैं। इसमें दो चीजें आएंगी, एक तो इंटरफेरॉन और interleukin, interferon and interleukin, interleukin. जैसे मैंने बताया था ना, आपको याद हो कि हॉर्मोन्स को हम क्या बोलते हैं, हॉर्मोन्स क्या हैं बेटा? Hormones cellular, hormones cellular normal, ठीक है, बॉडी सेल के बीच में सिग्नल को ले जाने का काम करते हैं, मैसेंजर का काम करते हैं। ऐसे ही इम्यून सेल मैसेंजर्स होते हैं, ऐसे ही इम्यून सेल मैसेंजर्स होते हैं, इनको हम साइटोकाइंस बोलते हैं। These are two type, interferon और इंटरल्यूकिन। NCERT ने इंटरल्यूकिन की बात नहीं की, इंटरफेरॉन की बात की है। तो अब हम यहां बात करेंगे इंटरफेरॉन, इंटरफेरॉन। अगर मैं इंटरफेरॉन की बात करता हूं तो ये होते क्या हैं, ठीक है। इंटरफेरॉन ये कई टाइप के हो सकते हैं, आईएनएफ बोलते हैं, alpha, I N F, beta, and gamma, INF, interferon. Alpha interferon, beta interferon, gamma, ये डिफरेंट टाइप के इंटरफेरॉन है। कहां से निकलते हैं, कहां पर काम करते हैं, कैसे ये कह सकते हो कि सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस का पार्ट है, कैसे ये नॉन स्पेसिफिक है, समझ रहे हो? स्पेसिफिक में तो आई नहीं, नॉन स्पेसिफिक में आते हैं, ठीक है। तो इसको समझना होगा आपको थोड़ा सा, कहां से रिलीज होते हैं। ये कोई वायरस इन्फेक्टेड सेल है, अगर किसी वायरस इन्फेक्टेड सेल, समझना सब वायरस का इन्फेक्शन हो रहा है, अगर कोई वायरस किसी सेल पे अटैक करता है तो अपने जीनोम को, ये एक तरीके से मैंने वायरस बना दिया है, बस मतलब लग रहा है ये एक तरीके से, ठीक है, <clears throat> बैक्टीरियोफाज जैसा स्ट्रक्चर है, ठीक है, पर वायरस बना दिया मैंने, ठीक है। अगर कोई सेल जिसमें वायरस का इन्फेक्शन होगा, वायरस इन्फेक्टेड सेल की बात कर रहा हूं, वायरस इन्फेक्टेड सेल की बात कर रहा हूं, तो वायरस इन्फेक्टेड सेल, इसका अपना खुद का डीएनए भी है, ये वायरस जाएगा इस डीएनए से टैग करेगा, उस समय ये डीएनए कुछ स्पेसिफिक प्रोटीन रिलीज करेगा, release virus infected cell, virus infected cells, जो वायरस इन्फेक्टेड सेल्स होते हैं ये रिलीज करते हैं, release small proteins, small proteins, ठीक है। अगर मैं इन स्मॉल प्रोटीन्स की बात करता हूं बेटा, ठीक है, ये स्मॉल प्रोटीन्स क्या होती है, इंटरफेरॉन, इंटरफेरॉन जो स्पेसिफिक होते हैं, नॉन स्पेसिफिक, नॉन स्पेसिफिक होते हैं, नॉन स्पेसिफिक होते हैं, ठीक है। वायरस स्पेसिफिक होते हैं, मैं एक ही बात लिख दी, नॉन स्पेसिफिक होते हैं, ठीक है, स्पेसिफिक नहीं होते, ठीक है, तभी तो हमने इसको इन्नेट इम्यूनिटी के अंदर रखा है, ठीक है। ये इंटरफेरॉन प्रोटीन्स होती हैं, स्मॉल प्रोटीन्स, ये करती क्या है, ठीक है। इंटरफेरॉन की अगर बात की है, not kill the virus, protect from, protect non infected cell from virus infection, protect non infected cells from virus infection, भाई ये तो जा ही रही है वायरस के इंफेक्शन से, इसका तो अंत हो ही रहा है, ठीक है, पर जाते जाते ये प्रोटीन उन सेल को बचा जाते हैं जिनमें अभी वायरस का इंफेक्शन नहीं हुआ। आप समझना मेरी बात, ये कोई सेल है, इसमें अभी वायरस का इंफेक्शन नहीं हुआ, ये प्रोटीन जाएँगे बेटा, ये प्रोटीन जाएँगे इस वायरस नॉन इंफेक्टेड सेल है, नॉन वायरस इन्फेक्टेड सेल, यानी ऐसी सेल जिसमें अभी वायरस का इंफेक्शन नहीं हुआ, नॉन वायरस इंफेक्टेड सेल, ठीक है, उसमें जाएँगे, उसके अंदर न्यूक्लियस को स्टिमुलेट करेंगे, उसके न्यूक्लियस को स्टिमुलेट करेंगे, भाई समय आ गया, समय आ गया, कुछ करो, ठीक है, समझना, समय आ गया, कुछ करो। तो अब ये सेल कुछ ऐसे प्रोटीन बनाएगी जो वायरस ट्रांसलेशन को इनहिबिट करेंगे, ठीक है। तो अब क्या, यहाँ क्या होगा, ये रिलीज करेंगे, रिलीज, ठीक है, वायरल ट्रांसलेशन इनहिबिटिंग प्रोटीन, यानी अगर फ्यूचर में वायरस का इन्फेक्शन हुआ इस नॉन इन्फेक्टेड सेल के अंदर, तो वायरस उसके अंदर ट्रांसलेट नहीं कर पाएगा, उसका ट्रांसलेशन नहीं हो पाएगा। और अगर वायरस का ट्रांसलेशन नहीं हुआ तो इस सेल को कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि virus is the dead particle, ठीक है। मैं कहता हूँ ना भाई, वायरस में ताकत तभी आती है जब वो किसी लिविंग सेल के कांटेक्ट में आता है, और लिविंग सेल के कांटेक्ट में आने का मतलब है जब उसका डीएनए लिविंग सेल के डीएनए के संग मिलकर के उस लिविंग सेल की प्रोटीन सिंथेसिस मैकेनरी को यूज करता है, तब जाकर के वायरस मल्टीपल कॉपी में कन्वर्ट होता है। सोचो अगर वायरस का ट्रांसलेशन ही नहीं होता है, प्रोटीन नहीं बनती है, तो कैसे वायरस सर्वाइव कर पाएगा? तभी तो मैं कहता हूँ जैसे जैसे वायरस का इंफेक्शन बढ़ता है वैसे वैसे इंटरफेरॉन का नंबर भी बढ़ता है, और एक पर्टिकुलर टाइम के बाद जब इंटरफेरॉन इतने ज्यादा हो जाते हैं कि वो इस वायरल ट्रांसलेशन इनहिबिटिंग प्रोटीन को बनाने में, ठीक है, अपना पूरा रोल प्ले कर देते हैं, फिर वायरस धीरे धीरे डाउन होना चालू हो जाता है, क्योंकि अब वायरस उन सेल को इन्फेक्ट नहीं कर पाएगा। इसलिए कहते हैं ना, हर वायरस की एक पर्टिकुलर साइकिल होती है। कोल्ड वायरस की साइकिल तीन से लेकर के पाँच दिनों की होती है, कोरोना वायरस की साइकिल देखी होगी चौदह दिन की होती है, ठीक है। स्टार्टिंग के आठ दस दिन बहुत सीवियर होते हैं, उतना अगर आपने काट लिया ना तो दस दिन के बाद धीरे धीरे रिवर्ट में होती है और इंसान सही हो जाता है, ठीक है। क्योंकि हर वायरस की एक पर्टिकुलर साइकिल है, मतलब धीरे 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 वायरस का इंफेक्शन बढ़ेगा, पर साथ साथ में इंटरफेरॉन्स भी बढ़ेंगे।
जब इंटरफेरॉन्स का नंबर वायरस के नंबर से ज़्यादा हो जाएगा तो वायरस का इंफेक्शन धीरे धीरे डाउन होना चालू हो जाएगा। समझ रहे हो? इसलिए वायरस के इंफेक्शन के टाइम पर हम वायरस को किल करने की दवा लेते ही नहीं है, क्योंकि वायरस खुद ही डेड पार्टिकल है, उसको क्या मारोगे आप? समझ गए ना मेरी बात? यस। तो समझ में आ गया। अगर मैं इंटरफेरॉन की बात करता हूँ, ये वायरस इंफेक्टेड सेल से निकलते हैं, ठीक है, आसपास की नाइबरिंग नॉन इंफेक्टेड सेल को प्रोटेक्ट करते हैं फर्दर वायरल इंफेक्शन से। क्लियर है? क्या करके कह सकते हो? Release viral translation inhibiting protein, उनको रिलीज करके। यहाँ तक कोई डाउट है किसी को? यस या नो? हाँ बेटा, NCERT लाइन वाइज लाइन लेके चल रहा हूँ, ठीक है, NCERT लाइन वाइज लाइन लेके चल रहा हूँ, पर साथ में मैं कंसेप्ट पूरे दे दूँगा, ठीक है। फिजियोलॉजिकल बैरियर हो गया, सेलुलर बैरियर हो गया, साइटोकाइन बैरियर हो गया, सारे बैरियर क्लियर है। आगे बढ़ रहा हूँ मैं, आगे बढ़ रहा हूँ, बिल्कुल आगे बढ़ रहा हूँ, एकदम एक एक चीज लेके देते हुए। अब एक क्वेश्चन है, वैसे सारे PYQ लास्ट में लिए मैंने, पर कुछ मैंने लगा दिए, जैसे match list first list second कब आया हुआ है? 2022 में आया हुआ है, neet 2022 में आया हुआ है। देखो जरा, अगर मैं सेलुलर बैरियर की बात करता हूँ, ठीक है, बताओ कौन सा सेलुलर बैरियर होगा, ठीक है, न्यूट्रोफिल सेलुलर बैरियर में आएँगे, साइटोकाइन बैरियर इंटरफेरॉन आएँगे, ठीक है, physical barrier, physical barrier mucus की मेम्ब्रेन आएगी, physiological barrier HCl in gastric juice आएगा, ठीक है, मैच कर पाओगे, ठीक है। तो फर्स्ट का थर्ड, थर्ड इसमें आ रहा है, थर्ड इसमें भी आ रहा है, सेकंड का, सेकंड का देखो, सेकंड का फर्स्ट, फर्स्ट किसमें आ रहा है, फर्स्ट इसमें आ रहा है, तो ऑप्शन क्या आएगा, ए आएगा। यानी आप जो पढ़ रहे हो सही, क्योंकि PYQ आप लगा रहे हो ना, तो ये इंडिकेशन मिल रहा है कि आप परफेक्टली चल रहे हो। मैं सारे PYQ करा दूँगा आज आपको, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब नंबर सेकंड एंटर करते हैं एक्वायर्ड इम्यूनिटी। एक्वायर्ड जो जन्म लेने के बाद हम उसको एक्वायर करते हैं, ठीक है, आप समझ रहे हो। अगर मैं एक्वायर्ड इम्यूनिटी की बात करता हूँ तो उसके कुछ स्पेसिफिक फीचर्स हैं, जैसे सम, समझना मेरी बात, अगर मैं एक्वायर्ड इम्यूनिटी की बात करता हूँ, उसको जन्म लेने के बाद आप लेते हो, एक्वायर करते हो, समझ रहे हो, जो स्पेसिफिक है। अगर आप कोरोना की वैक्सीन लगवा रहे हो तो वो कोरोना की वैक्सीन सिर्फ और सिर्फ कोरोना के पर्टिकुलर स्ट्रेन पर ही काम करेगी। अगर कोरोना का स्ट्रेन चेंज हुआ तो वो काम नहीं करेगी, यानी स्पेसिफिक है। अगर आप पोलियो की वैक्सीन लगवा रहे हो तो वो पोलियो के अगेंस्ट ही काम करेगी, आप समझ रहे हो। अगर आप बीसीजी लगवा रहे हो, जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस की वैक्सीन है, उसी के लिए काम करेगी। यानी ये स्पेसिफिक इम्यूनिटी है, पर्टिकुलर पैथोजन के अगेंस्ट ही काम करती है। क्लियर है? तो acquired immunity on the other hand pathogen specific, ये कैसी है? पैथोजन स्पेसिफिक है। और मैंने अभी बताया वैक्सीन आप क्यों लगवाते हो, क्यों लगवाते हो? फ्यूचर में भाई प्रोटेक्शन के लिए, आप समझ रहे हो। एक होता है प्रोफाइलेक्सिस, एक होता है ट्रीटमेंट। वैक्सीन ट्रीटमेंट के लिए नहीं होती। आज आपको रोग हो गया, सपोज कोरोना हो गया किसी को, अब कोरोना होने के बाद क्या वैक्सीन लगवाएगा? ना, कोरोना से पहले वैक्सीन लगवाएगा, यानी कोरोना ना हो इसलिए वो वैक्सीन लगवाएगा। क्लियर है बिल्कुल। यानी प्रोफाइलेक्सिस बचाव में काम आती है, उपचार ट्रीटमेंट में काम नहीं आती। क्लियर बिल्कुल। और मेमोरी बेस्ड होती है, भाई बचाव में क्यों आ रही है? क्योंकि उसकी एक अपनी मेमोरी है। अगर आप पोलियो वैक्सीन लगवाते हो तो उसकी मेमोरी जनरेट होती है। फ्यूचर में वो पोलियो वायरस अगर बॉडी में एंटर करने की कोशिश करेगा तो ये इम्यून सिस्टम उसको, समझ रहे हो, खेल खत्म कर देगा। समझे या नहीं समझे? यस या नो? ओहो, ठीक है, गया, कोई बात नहीं, ठीक है, कोई नहीं, कोई नहीं, ठीक है, समझे बेटा, यस या नो? ठीक है, सब कुछ सही चल रहा है इसका मतलब, ठीक है। साउंड परफेक्ट है ना यार? एक बार आग लगा दो बीच में, आग लगनी चाहिए। साउंड परफेक्ट है या नहीं? बीएमएस है या नहीं? है, बस बस बस, ठीक है, यानी साउंड परफेक्ट है। अब मेमोरी बेस्ड है, पैथोजन स्पेसिफिक है, जबकि जबकि इन्नेट इम्यूनिटी मेमोरी बेस्ड नहीं थी, इन्नेट इम्यूनिटी पैथोजन स्पेसिफिक नहीं थी। क्लियर है बिल्कुल। फीचर्स ऑफ एक्वायर्ड इम्यूनिटी, भाई चार फीचर्स ध्यान रखने हैं आपको। ये स्पेसिफिक है, मैंने बता दिया अभी, हर किसी के लिए स्पेसिफिक है ये, भाई स्पेसिफिक है भाई मेरे पास, ठीक है, पर्टिकुलर किसी पैथोजन को मारने के लिए एक गन है, दूसरे पैथोजन के मारने के लिए अलग टाइप की गन होगी, यानी इसमें डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा होगी। स्पेसिफिक है पर डाइवर्सिफाइंग है और मेमोरी बेस्ड है। स्पेसिफिक है इसलिए डाइवर्सिटी ज्यादा होगी उसके अंदर, मेमोरी बेस्ड होगी, ठीक है। और साथ में डिस्क्रिमिनेशन, ये जानती है अपने और पराये में भेद करना कि ये अपना है और ये पराया, इसको छोड़ना है, इसको मारना है। तभी तो देखा होगा ना आप, किसी भी इंसान का ऑर्गन किसी भी इंसान को डोनेट नहीं कर सकते एक्सेप्ट कॉर्निया। तो ये कॉर्निया में ब्लड सप्लाई नहीं होती। क्लियर है बिल्कुल भाई, ऐसा समझ में आ गया ना? क्यों? क्योंकि इम्यून सिस्टम, आप दूसरे इंसान के ऑर्गन को अपनी बॉडी में इंप्लांट करते हो तो आपके बॉडी का इम्यून सिस्टम उसको एक्सेप्ट करता है या नहीं करता, समझना मेरी बात, तभी वो ट्रांसप्लांटेशन परफेक्ट कहलाएगा, ठीक है। यानी यहाँ पर यही इम्यूनिटी है जो डिसाइड करती है इसको छोड़ना है या मारना है। क्लियर है? तो डिस्क्रिमिनेशन बिटवीन, बिटवीन सेल्फ और नॉन सेल्फ। अगर सेल्फ है नो रिस्पॉन्स, अगर नॉन सेल्फ है, बाहर का है, तो रिस्पॉन्स करेगी। अब रिस्पॉन्स दो टाइप का होता है, neet में बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है इसके ऊपर, ठीक है। अब रिस्पॉन्स दो टाइप का हो सकता है, प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स और सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्स। सर ये क्या है प्राइमरी और सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्स, ये समझाऊँगा मैं आपको परफेक्टली, ठीक है। और कोरोना के टाइम पर लोग समझे भी थे इसको, ठीक है। क्या है प्राइमरी और सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्स, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, very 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 important. Primary and secondary immune response. अब क्या होता है, अब देखो अगर जैसे टाइप्स ऑफ इम्यून रिस्पॉन्स की बात कर रहा हूं, मानो कोई पैथोजन है, कोई पैथोजन है, कोई एंटीजन पहली बार बॉडी में एंटर करता है, कोई pathogen antigen first time, first encounter with body, body से इसका पहला एनकाउंटर हो रहा है, ठीक है, पहला एनकाउंटर हो रहा है, तो अंदर जाते ही जो बॉडी का इम्यून सिस्टम है, ठीक है, बी लिम्फोसाइट है, उनकी सरफेस पर लगे हुए एंटीबॉडी से उसकी ट्रैपिंग होगी, इसको बांध लेंगे, पकड़ लेंगे, और पकड़ते ही ये बी लिम्फोसाइट तुरंत डिवाइड कर जाएंगे दो टाइप के सेल्स के अंदर। एक को आप बोलने वाले हो यहां पर, एक को आप बोलने वाले हो यहां पर, ठीक है, प्लाज्मा सेल, और दूसरे को बोलने वाले हो memory cell, memory cells, plasma cells और मेमोरी सेल्स। क्लियर? बिल्कुल। तो जैसे ही कोई पैथोजन फर्स्ट एनकाउंटर करता है बॉडी के साथ, पहली बार एंट्री करता है बॉडी के अंदर, उसका सामना होता है बी लिम्फोसाइट से, ठीक है, और तुरंत ही बी लिम्फोसाइट डिवाइड करते हैं दो टाइप के सेल में, सेल डिवीजन स्टार्ट होती है, cell division, cell division start होती है, प्लाज्मा सेल बनते हैं और मेमोरी सेल। एक्चुअल में एक्टिव बी लिम्फोसाइट होते हैं, active B lymphocyte, active B lymphocyte, active B lymphocyte को हम प्लाज्मा सेल बोलते हैं। ये प्लाज्मा सेल है, ये तुरंत ही क्या करेंगे, formation of antibody, formation of antibody, formation of antibody. कौन से एंटीबॉडी बनाते हैं, यहां ध्यान रखना है आपको, आई जी, आई जी एम ज्यादा बनते हैं या पहले बनते हैं कंपैरेटिव आई जी जी से, ठीक है। तो ये प्रक्रिया होती है, ठीक है। और मेमोरी सेल बन चुके हैं, ये मेमोरी सेल बन चुके हैं, ठीक है, मेमोरी सेल बन चुके हैं, पर अभी एक्टिव नहीं है, एक्टिव नहीं है, मेमोरी सेल एक्टिव नहीं है, ठीक है। इसको बोलते हैं फर्स्ट इम्यून रिस्पॉन्स। जब पहली बार कोई पैथोजन बॉडी में आता है तो बॉडी के अंदर कुछ इस प्रकार की प्रक्रिया होती है, समझना। जब पहली बार एंटर करेगा तो उसमें प्लाज्मा और मेमोरी सेल बनेंगे, प्लाज्मा सेल उस एंटीजन के अगेंस्ट तुरंत ही एंटीबॉडी फॉर्मेशन करेंगे। जिसमें एंटीबॉडी बनते हैं वो मेनली आईजीएम बनते हैं comparative IgG. Primary immune response में आईजीएम का अमाउंट, ठीक है, या फॉर्मेशन पहले होता है, समझ रहे हो, पर लो इंटेंसिटी के साथ होता है, ठीक है। तो जो प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स होता है वो लो इंटेंसिटी के साथ होता है, ठीक है। अगर प्राइमरी इम्यून, इसको ही प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स बोलते हैं, इसको लो इंटेंसिटी के साथ होता है।
लो इंटेंसिटी के साथ होता है प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स। समझना, जैसे आपने कोरोना की पहली वैक्सीन लगवाई, कोरोना की पहली वैक्सीन लगवाई, अच्छा आपने बता दिया, ठीक है भाई, थोड़ा सा स्टूडियो स्टूडियो की आदत नहीं है इसकी मुझे, कोई नहीं, अगला लेक्चर मैं अपने स्टूडियो से लूंगा, ठीक है, प्रॉपर माइक एक लगा करके परफेक्टली, ठीक है। आप बताओ वॉइस परफेक्ट है क्या? वॉइस परफेक्ट है? अब बताओ वॉइस, बताओ वॉइस, ठीक है, हम्म, ठीक है, परफेक्ट है। तो सीधी सी बात है, लो इंटेंसिटी के साथ होगा। जब कोरोना की पहली वैक्सीन लगी थी लोगों के, ठीक है, तो न्यूज आती थी कि पहला, पहला वैक्सीन लगवाने के बाद गलती से भी बाहर मत निकल जाना, मारे जाओगे, ठीक है। फिर न्यूज आती थी पहला वैक्सीन लगने के बाद इंतजार करो दूसरे वैक्सीन का, ठीक है। जब दूसरा वैक्सीन लग जाए उसके चौदह दिन, फोर्टीन डेज, आफ्टर फोर्टीन डेज आप जा सकते हो, आपका बॉडी इम्यूनाइज हो चुका होगा। यानी पहले वैक्सीन का इंतजार करना होगा, सेकंड वैक्सीन का, यानी सेम पैथोजन, समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। सेकंड क्या होगा? Same pathogen, same pathogen, same pathogen, same या antigen, same antigen, same pathogen या सेम एंटीजन, मैं सेम टर्म यूज किया है, यानी वही, वही वाला जो पहले था, वही वाला जो पहले था, सेम पैथोजन या सेम एंटीजन जब सेकंड टाइम बॉडी में एंटर करता है, सेकंड टाइम बॉडी में जब वो एंटर करता है, समझना, सेकंड टाइम जब बॉडी में एंटर करता है, ये एंटर कर गया, सेकंड टाइम जब बॉडी में एंटर करता है, ठीक है, इसको हम सेकंड एनकाउंटर बोलेंगे। कौन सा एनकाउंटर बोलेंगे? सेकंड एनकाउंटर, सेकंड एनकाउंटर बोलेंगे, उसको सेकंड इम्यून रिस्पॉन्स बोलेंगे, second immune response, second immune response, second immune response बोलेंगे। समझना, पहले बोला मैंने सेम पैथोजन, सेम मत भूल जाना, सेम पैथोजन जब सेकंड टाइम बॉडी में एंटर करता है, सेकंड एनकाउंटर करता है, तब उसको सेकंड इम्यून रिस्पॉन्स बोलते हैं। अब इस बार इसका इंटरेक्शन बी लिम्फोसाइट से नहीं होगा, इसका इंटरेक्शन होगा यहां पर, समझना, इसका इंटरेक्शन होगा यहां पर मेमोरी सेल से, मेमोरी सेल पर लगे हुए एंटीबॉडी। पहले plasma cell B lymphocyte bind किए थे, इस बार मेमोरी सेल बाइंड करेंगे, ठीक है। हाई इंटेंसिटी, लो नहीं होगा, हाई इंटेंसिटी। कैसा होगा इस बार? हाई इंटेंसिटी, हाई इंटेंसिटी के साथ होगा, ठीक है, हाई इंटेंसिटी के साथ। अब मेमोरी सेल क्या करेंगे? Formation of antibody, Formation of antibody. और कौन से एंटीबॉडी बनने वाले हैं इसके अंदर? आईजीजी। ज्यादा नहीं बनेंगे, बहुत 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 ज्यादा बनेंगे आईजीएम से, ठीक है। इसको बोलते हैं एनामिनेस्टिक इफेक्ट। एनसीईआरटी ने टर्म यूज किया है एनामिनेस्टिक इफेक्ट, यानी एकदम बहुत ज्यादा अमाउंट में आईजीजी का फॉर्मेशन होता है, जो सबसे बेहतरीन एंटीबॉडी होते हैं, हाई इंटेंसिटी के साथ बनते हैं, ठीक है। तभी तो कहते हैं कि पहला वैक्सीन लग गया सब्र करो, दूसरा वैक्सीन लग गया थोड़ा और सब्र करो, चौदह दिनों का, ठीक है। तो उसके बाद आप निकल सकते हो, क्योंकि आपकी बॉडी में कोरोना के अगेंस्ट आईजीजी भरपूर अमाउंट में बन चुके हैं, जो आपको प्रोटेक्शन देंगे, आपको बचाव देंगे इससे, ठीक है। तो यहां तक क्लियर है, फर्स्ट एनकाउंटर क्लियर है, सेकंड एनकाउंटर क्लियर है, फर्स्ट इम्यून रिस्पॉन्स क्लियर है, सेकंड इम्यून रिस्पॉन्स क्लियर है, लो इंटेंसिटी के साथ, हाई इंटेंसिटी के साथ। अब बताओ यहां किसी को कोई डाउट शाउट, यहां तक किसी को कोई डाउट शाउट, परफेक्टली ब्रेन में सेट है या नहीं? Hello hello hello, sound perfect है ना? अरबाज बेटा क्या कहना चाह रहा है बोल। मोहित कुमार, सब मस्त, बीएमएस बहुत जबरदस्त, सही बेटा सही, एकदम जबरदस्त, बीएमएस ही कोशिश करेंगे, ठीक है। तो प्राइमरी और सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्स में डिफरेंस क्लियर। अब इसी चीज को देखो इस तरीके से ही बताते हैं, एक नया तरीके से बताते हैं ग्राफिकल फॉर्म में, समझना मेरी बात, ग्राफिकल फॉर्म में भी समझो इस चीज को, थोड़ा समझ में आएगा और अच्छी तरीके से। <coughs> एक मिनट, हम्म, ठीक है। अब देखो यहां तो हमने परसेंटेज ऑफ एंटीबॉडी की बात की है एक्सिस में, यहां पर हमने, समझना मेरी बात, ये ड्यूरेशन है, समय, duration, percentage of antibody, duration, समझना। जब कोई पैथोजन पहली बार फर्स्ट एनकाउंटर करता है तो उसको प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स बोलते हैं, समझना। और primary immune response low intensity के साथ होता है। प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स में lymphocyte, specially B lymphocyte participate करते हैं, जिसमें आईजीएम पहले बनते हैं, ज्यादा बनते हैं कंपेरेटिव आईजीजी। अभी मैंने ग्राफ में बताया था, फर्स्ट एनकाउंटर जिसमें आईजीएम भी बन रहा है थोड़ा ज्यादा बनेगा, आईजीजी थोड़ा कम बनेगा और बाद में बनेगा, ठीक है भाई। पहले दिन से लेकर के चौदहवें दिन, भाई कोरोना की वैक्सीन लगती है, कहते हैं चौदह दिन तक इंतजार करो, पहला, पहला इम्यूनाइजेशन चौदह दिन तक इंतजार करो, ठीक है। इसमें आपके एंटीबॉडी फॉर्मेशन होंगे पर लो इंटेंसिटी के साथ, समझ रहे हो। आईजीएम बन रहा है, आईजीजी से ज्यादा बन रहा है। क्लियर? बिल्कुल लो इंटेंसिटी के साथ बन रहा है। इंटेंसिटी क्या है? कम, क्योंकि कम एंटीबॉडी बन रहे हैं। अगर ये ज्यादा बनते हैं तो हाई इंटेंसिटी होती, ठीक है। इनसे एंटीबॉडी क्या है? कम है, कंपेरेटिव कम है, ठीक है। जबकि सेकेंडरी इम्यूनाइजेशन में क्या होगा, सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्स में क्या होगा, यहां आईजीजी और आईजीजी, सॉरी आईजीजी बहुत ज्यादा अमाउंट में बन रहा है। देखो यहां तक पहुंच रहा है, आईजीजी का अमाउंट यहां तक पहुंच रहा है, आईजीजी आईजीएम से बहुत ज्यादा अमाउंट में बन रहा है, आईजीएम कंपेरेटिव कम बन रहा है, ठीक है। ये बहुत ज्यादा बन रहा है आईजीएम से। क्लियर है? इसको एनामिनेस्टिक इफेक्ट भी बोलते हैं, जब कोई चीज एकदम से बहुत ज्यादा बनती है। सेकंड एनकाउंटर है, सेम एंटीजन का हाई इंटेंसिटी के साथ हो रहा है। मेमोरी सेल पार्टिसिपेट करते हैं, प्लाज्मा सेल पार्टिसिपेट नहीं करते, समझना। लिम्फोसाइट पार्टिसिपेट नहीं करते, मेमोरी सेल। सारे क्वेश्चन नहीं बनेंगे। आईजीजी बनती है बहुत ज्यादा मात्रा में कंपेरेटिव आईजीएम। अब बताओ प्राइमरी और सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्स एकदम कंसेप्चुअल सेट हुआ ब्रेन में या नहीं? NCERT खोल के बैठो, पानी की बोतल लेके बैठो, एकदम क्लासिक तरीके से, समझ रहे हो? और देखो NCERT की एक एक लाइन का रिवीजन हो रहा है या नहीं, NCERT की एक एक लाइन क्रिस्टल क्लियर हो रही है या नहीं, ठीक है। चलो क्लियर है ना, प्राइमरी और सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्स फिनिश। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब एक क्वेश्चन आपके सामने 2022 में आया हुआ है, neet 2022 में आया हुआ, जरा बताओ, अपने आप बताओ, मैं तो नहीं बोलूंगा, अपने आप बताओ। खोपड़ी में सेट क्या डब्बे में सेट? खोपड़ी में सेट या डब्बे में सेट? हाँ बेटा, खोपड़ी में सेट या डब्बे में सेट? ब्रेन बॉक्स में सेट। हाँ बिल्कुल, डेंगू और चिकनगुनिया कराने वाला हूं, टेंशन क्यों कर रहे हो? जो भी अपडेटेड, भाई इस ध्यान रखना सीरीज के अंदर सारा अपडेटेड सिलेबस होगा, लेटेस्ट NCERT यूज करेंगे, लेटेस्ट एन जो एनएमसी ने पैटर्न दे रखा है ना, कुछ चीजें NCERT में नहीं उसमें दे रखी हैं, उनको भी यूज करेंगे, मतलब बिल्कुल लेटेस्ट लेके चल रहे हैं। मैं विश्वास दिला रहा हूं बेटा, जितना मैं करा रहा हूं उतना अगर आप कर गए, जीरो लेवल पे बैठे हो मैं मान गया, आप इतना कर गए तो हो जाएगा, ठीक है, बस मैं इतना जानता हूं। नेगेटिव थॉट नहीं आने चाहिए, अगर आप नेगेटिव सोचोगे तो बॉडी का रिस्पॉन्स नेगेटिव होगा, आप पॉजिटिव सोचोगे बॉडी अपने आप पॉजिटिव रिस्पॉन्स देना चालू कर देगी, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। क्या लगा रहे हो? कुछ बच्चे सी लगा रहे हैं, कुछ फोर लगा रहे हैं। देखो select the incorrect statement, incorrect जब भी क्वेश्चन किया करो अंडरलाइन करो, पूछा क्या है भाई, incorrect with respect to acquired immunity, acquired immunity, ठीक है। Primary immune response is produce when when out Body encounter a pathogen for first time, ये तो करेक्ट है भाई, भाई फर्स्ट टाइम एंटर एनकाउंटर करेगा तो primary immune response. Anamnestic, anamnestic response तेजी से जो होता है, anamnestic response is elicited on effect secondary immune response में होता है। और सेकेंडरी इम्यून रिस्पांस कब होगा? जब same pathogen, same pathogen encounter करता है, ठीक है। Anamnestic response is due to memory of first encounter. Yes, first encounter की जो मेमोरी सेल बनती है वो सेम पैथोजन से बाइंड करती है, तब जाकर के एनामिनेस्टिक इफेक्ट होता है। एब्सोल्यूट पूछा क्या इनकरेक्ट? चौथे पे आ जाओ। Acquired immunity is non specific, समझना मेरी बात भाई, क्या एक्वायर्ड इम्यूनिटी नॉन स्पेसिफिक होती है? यही गलत हो गया। एक्वायर्ड इम्यूनिटी तो स्पेसिफिक होती है, ठीक है, of defence present in the time of the birth, ठीक है। तो एक्वायर्ड क्या होती है भाई? स्पेसिफिक होती है, नॉन स्पेसिफिक नहीं होती। तो सी जो बच्चे लगा रहे थे गलत लगा रहे हैं, ठीक है, डी होगा इसका, डी ऑप्शन आएगा, क्योंकि नॉन करेक्ट पूछा है। देखो neet में ऐसे क्वेश्चन आते हैं, बस मैं कहना चाह रहा हूं आप फालतू में डर रहे हो, आप फालतू में डीमोटिवेट हो रहे हो, ठीक है। कई बच्चे डीमोटिवेट होते हैं, मैं कह रहा हूं डीमोटिवेट बिल्कुल ना हो यार, पेपर का लेवल बहुत हाई नहीं आएगा, NCERT लाइन क्लियर है तो आप पेपर उड़ा डालोगे, मैं सच कह रहा हूं, पेपर के समझ रहे हो। बस अब करना क्या है आपको, ठीक है, एक बार NCERT को कॉन्फिडेंस तरीके से पढ़ो, ठीक है, और क्वेश्चन प्रैक्टिस करो। और PYQ में साथ में इसलिए करा रहा हूं तुम्हें पता चल जाएगा कि किस लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं, आपको किस लेवल की तैयारी होनी चाहिए आपकी, ठीक है। चलो अच्छा, टाइप्स ऑफ एक्वायर्ड इम्यूनिटी, ठीक है भाई, एक्वायर्ड की बात चल रही है अब, तो एक्वायर्ड इम्यूनिटी को भी आप टू टाइप में डिवाइड कर सकते हो, समझना, हाँ बिल्कुल, एक्वायर्ड इम्यूनिटी को भी आप टू टाइप में डिवाइड कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि एक्वायर्ड इम्यूनिटी जो होती है दो प्रकार की सेल पर बेस्ड है, ठीक है, आप इसको डिवाइड कर सकते हो, मैं कर देता हूं, ठीक है, बी लिम्फोसाइट मीडिएटेड और टी लिम्फोसाइट मीडिएटेड, ठीक है, NCERT में दे रखा है, मैं NCERT साथ में लेके चल रहा हूं मैं, बी लिम्फोसाइट मीडिएटेड और T lymphocyte mediated, B lymphocyte mediated और टी लिम्फोसाइट मीडिएटेड इम्यूनिटी, ठीक है, बी लिम्फोसाइट मीडिएटेड और टी लिम्फोसाइट मीडिएटेड इम्यूनिटी, ठीक है। अब समझना मेरी बात, अगर बी लिम्फोसाइट मीडिएटेड इम्यूनिटी की बात करते हैं तो उसको हम एक नाम से और जानते हैं, इसको हम बोलते हैं ह्यूमोरल इम्यूनिटी, जबकि इसको बोलोगे आप सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी।
Cell mediated immunity, समझना मेरी बात, ह्यूमोरल इम्यूनिटी और सेल मीडिएटेड। वही ह्यूमोरल क्यों बोलते हैं, ठीक है, ह्यूमोरल का मतलब होता है बॉडी फ्लूइड, कहीं भी टर्म आ जाए ह्यूमोरल मतलब बॉडी फ्लूइड की बात चल रही है, बॉडी फ्लूइड की बात चल रही है, क्योंकि बी लिम्फोसाइट क्या रिलीज करते हैं एंटीबॉडी, इसलिए इसको एक नाम से और बोल सकते हो antibody mediated immunity, antibody mediated immunity, समझ रहे हो। और एंटीबॉडी बॉडी फ्लूइड में रिलीज होते हैं, so it is called humoral immunity. B lymphocyte release करते हैं, so it is called B lymphocyte mediated immunity, ठीक है। अब सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, सीएमआई बोलते हैं इसको शॉर्ट में, सीएमआई, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, ठीक है। और टी लिम्फोसाइट, ठीक है, आपको पता है इसमें इन्वॉल्व होते हैं, समझना मेरी बात। अगर मैं इनके टाइप्स की बात करता हूं तो इसको भी आप डिवाइड कर सकते हो, ये दो प्रकार की हो सकती हैं, अभी बताया था मैंने, एक प्लाज्मा सेल और इसमें आते हैं मेमोरी सेल, मेमोरी सेल्स। तो प्लाज्मा सेल्स और मेमोरी सेल्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं, जबकि टी लिम्फोसाइट की अगर बात की जाए ना तो ये चार प्रकार के हो सकते हैं, जैसे T helper cell, T helper cell, T killer cell, T killer cells, T suppressor cell, T suppressor cells और T memory, T memory cell. यानी मेमोरी दोनों के पास है। कॉमन क्या है? मेमोरी दोनों के पास है। मेमोरी सेल यहां पर भी है और मेमोरी सेल यहां पर भी है, मेमोरी दोनों के पास है, जो एक्वायर्ड इम्यूनिटी का बेसिक फीचर है। भाई मेमोरी होनी चाहिए, तो ये भी मेमोरी सेल रखते हैं और ये भी मेमोरी सेल रखते हैं। मेमोरी सेल का मतलब है स्मृति कोशिकाएं, वो कोशिकाएं, वो सेल, ठीक है, जैसे जो वैक्सीन लग रही है, आप वैक्सीन का मतलब है आपके बॉडी के अंदर उसकी मेमोरी, उसकी स्मृति जनरेट हो रही है, समझ रहे हो ना, तभी तो फ्यूचर में आपको उससे प्रोटेक्ट करेगी। सिंपल सी बात, समझे या नहीं समझे? भाई जो आप दिल देते हो ना, दिल और आग, ये सच में एनर्जी का काम करते हैं, ठीक है। तो अगर टीचर में जब भी एनर्जी आती है ना, जब तुम्हें लगे कि सर की एनर्जी कम हो रही है, बस दिल और आग की बारिश कर देना, एनर्जी का लेवल बढ़ जाएगा। समझे? समझे? समझे सर?
हिंदी में टर्म इसलिए यूज करता हूं कि यूपी, बिहार और राजस्थान के बहुत सारे बच्चे हैं हिंदी मीडियम के, जिनको हिंदी के टर्म बड़े अच्छे लगते हैं, तो मैं हिंदी के टर्म भी यूज कर लेता हूं। सुपर जबरदस्त, यही आग चाहिए भाई, ठीक है। देखो तुम्हारे अंदर एनर्जी रहेगी ना, टीचर के अंदर अपने आप एनर्जी रहेगी, ठीक है। तो ये वाली बात क्लियर हो गई। अगर मैं एक्वायर्ड इम्यूनिटी की बात करता हूं, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, क्योंकि बी लिम्फोसाइट मीडिएटेड और टी लिम्फोसाइट मीडिएटेड। क्लियर है बिल्कुल, यहां तक कोई डाउट किसी को नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। एनसीईआरटी इसी के लिए बोल रही है, क्या बोल रही है एनसीईआरटी, देख लो जरा। एनसीईआरटी क्या बोलना चाह रही है, the primary and secondary immune response are carried out, ठीक है, with the help of a special types of special types of lymphocytes present in our blood. कौन कौन से? B lymphocytes and T lymphocytes. B lymphocytes and T lymphocytes. The primary and secondary immune response are carried out with the help of two special types of, ठीक है, lymphocyte present in our blood, B lymphocytes and T lymphocytes. Clear है बिल्कुल। इसको मैंने बहुत अच्छी तरीके से डिटेल्ड में एक्सप्लेन कर दिया, बी और टी में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। अब आ जाओ, B lymphocyte produce an army of protein in response to pathogen. अब बी लिम्फोसाइट क्या रिलीज करती है? प्रोटीन की आर्मी। कौन सी प्रोटीन? एंटीबॉडी, ठीक है। क्या रिलीज करती है? एंटीबॉडी। अब इन एंटीबॉडी को आप क्या बोल सकते हो? It is a immunoglobulin. Antibody को आप क्या बोल सकते हो? भाई ये डायग्राम दिखा रखा है ना हमने, ये किस चीज का डायग्राम है? ये डायग्राम किस चीज का है? एंटीबॉडी। एंटीबॉडी क्या बोलते हैं एंटीबॉडी को? इम्यूनोग्लोबुलिन। इम्यूनोग्लोबुलिन बोलते हैं एंटीबॉडी को, ठीक है। जो किस नेचर की होती है? ग्लाइकोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन नेचर। किस नेचर की होती है? ग्लाइकोप्रोटीन नेचर की होती है। क्लियर बिल्कुल। तो मैं एंटीबॉडी की बात कर रहा हूं जो ग्लाइकोप्रोटीन नेचर की होती हैं, समझे? Okay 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 okay, ठीक है, चलो सुपर सुपर जबरदस्त। हाँ ग्लाइकोप्रोटीन बेटा क्वेश्चन आता है इसके ऊपर, ग्लाइकोप्रोटीन मत भूल जाना, ठीक है। तो मैंने बताया ना बी लिम्फोसाइट क्या करती है, ठीक है। B lymphocyte produce an army of protein in response to pathogen into our blood to fight with them. These protein are called antibody. इन्हीं प्रोटीन को आप क्या बोलते हो? एंटीबॉडीज बोलते हो, ठीक है। अब स्ट्रक्चर ऑफ एंटीबॉडी की बात करता हूं। The T cell themselves do not secrete antibody. T cell antibody नहीं बनाते, ठीक है, बट हेल्प करते हैं बी सेल की एंटीबॉडी बनाने में, प्रोड्यूस डैम, ये ध्यान रखना है।
क्योंकि टी सेल में हेल्पर टी सेल जो होते हैं ना, वो पूरे बॉडी के इम्यून सिस्टम को नियंत्रित करना जानते हैं, कंट्रोल करना जानते हैं, ठीक है। तो जब भी जरूरत होती है तो हेल्पर टी सेल जाते हैं, बी लिम्फोसाइट से बोलते हैं भाई समय आ गया, तुम्हारी जरूरत है, एंटीबॉडी फॉर्मेशन करो, तो वो करना चालू कर देते हैं, ठीक है। समझ, each antibody molecule has four polypeptide chain. अगर मैं हर एक एंटीबॉडी की बात करता हूं तो कितनी पॉलीपेप्टाइड चेन है? चार हैं, ठीक है। इसमें लाइट चेन भी है और हैवी चेन भी है। अब मैं स्ट्रक्चर पर आ रहा हूं, ठीक है। अगर स्ट्रक्चर की बात करते हैं, टू हैवी चेन दिख रही होंगी आपको, टू लाइट चेन। ये क्या हैवी चेन? अच्छा दे रखा है हैवी चेन और लाइट चेन, ठीक है। तो यहां पर बेटा आपको दिख रहा होगा ना, लाइट चेन दिखा रखी है और हैवी चेन दिखा रखी है, ठीक है। लाइट चेन कितनी होती है बेटा यहां पर, हैवी चेन कितनी होती है? टू। लाइट चेन कितनी होती है? टू। समझ रहे हो ना, इसलिए एंटीबॉडी के लिए एक टर्म यूज करते हैं हम, ठीक है, H two L two, two heavy and two light, clear है बिल्कुल, two heavy and two light. इसमें अगर मैं यहां बात करूं, बीच में जो दिख रहा है ना आपको, ये it is a disulphide bond. ये क्या है? Disulphide bond. टोटल कितने होते हैं जरा बताओ, टोटल टोटल कितने बॉन्ड होते हैं? सिक्सटीन होंगे। One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen, total sixteen disulphide bond होते हैं। क्वेश्चन आएगा बिटवीन, बिटवीन हैवी चेन कितने होते हैं, बिटवीन हैवी एंड लाइट कितने होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछेगा between heavy and light and between heavy and heavy. देखो हैवी और लाइट के बीच में दो बॉन्ड दिख रहे होंगे, एक और एक दो है, और हैवी और हैवी के बीच में भी दो दिखेंगे आपको। ये क्वेश्चन बनते हैं आज की डेट में, यहां भी दो दिखेंगे, यहां भी दो दिखेंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आता है डाइसल्फाइड बॉन्ड टोटल कितने होते हैं यहाँ पर, सोलह होते हैं, ठीक है। Between heavy and light chain two होते हैं और between heavy and heavy two bond होते हैं, ठीक है। अगर मैं, it is a polypeptide chain, ये प्रोटीन से मिलके बनी हुई एक चेन है और हर पॉलीपेप्टाइड के दो एंड होते हैं, एक एन और एक सी। भाई यहां पर एन एच टू फ्री होगा, यहां पर एन एच टू फ्री है, यहां पर क्या है एन एच टू, तो एन टर्मिनस हो गया। यहां सी ओ ओ एच फ्री है, सी ओ एच फ्री है, तो ये सी टर्मिनस हो गया, ठीक है। हर पॉलीपेप्टाइड का कोई भी हो, एक सी टर्मिनस होगा, एक एन टर्मिनस होगा, ये एन टर्मिनस है, तो दूसरा सी टर्मिनस है, ये सी टर्मिनस होगा इसका, ठीक है। ये इसका एन टर्मिनस है, ये एन टर्मिनस है, तो ये सी टर्मिनस होगा। सी का मतलब जहां C double O H group free होगा, सिंपल सी बात। चार पॉलीपेप्टाइड हैं, फोर पॉलीपेप्टाइड हैं, ठीक है, फोर पॉलीपेप्टाइड।
हाँ बेटा फोर पॉलीपेप्टाइड है, फोर, चार पॉलीपेप्टाइड है, टू हैवी है टू लाइट, ठीक है। जिसमें अगर मैं पूछूँ एंटीजन कहां आके बाइंड करेगा, एंटीजन बाइंडिंग साइट्स कौन सी होती है, ये है antigen binding sites. Antigen binding site हमेशा एन टर्मिनस होते हैं, एन टर्मिनस, जहां पर भी एन टर्मिनस होगा, N H two, N H two free होगा, वो होती है बेटा antigen binding sites. Antigen binding sites हमेशा जहां पर एन एच टू फ्री होगा, ठीक है, जहां पर एन एच टू फ्री होगा, एन टर्मिनस होगा, वो एंटीजन बाइंडिंग साइट्स होगी, ठीक है। अपोजिट वाली सी डब्ल्यू एच ग्रुप, ठीक है, ये किसी मेम्ब्रेन से बाइंड करेगी। तो ये ध्यान रखना है आपको, एंटीबॉडी का स्ट्रक्चर, चार पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, दो हैवी चेन होती हैं, दो लाइट चेन होती हैं। हर पॉलीपेप्टाइड चेन के दो छोर होते हैं, terminus, N terminus, C terminus. Total disulphide bond की अगर बात की जाए यहां पर सोलह, सिक्सटीन होते हैं, हैवी और लाइट चेन के बीच में दो होते हैं और हैवी और हैवी के बीच में भी दो डाइसल्फाइड बॉन्ड होते हैं। तो ये क्वेश्चन आपके सारे बनते हैं, यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। NCERT लाइन वाइज लाइन में क्लियर करता जा रहा हूं विद कंसेप्ट। आगे बढ़ते हैं, इसलिए इनको हम क्या बोलते हैं, एच टू एल टू बोलते हैं, लिख-, लिखाई दिया मैंने इसको, एच टू एल टू बोलते हैं। Different types of antibody are produced in our body, जैसे इसमें आईजीए बनती हैं, आईजीएम बनती हैं, ठीक है, आईजीई बनती हैं और आईजीजी बनती हैं, ठीक है। एक और रहेगी आईजीडी, वो उसमें नहीं दिखा रखी पर चार तो दिखाई रखी है। Are some of them. A cartoon of an antibody जो, जो दिखा रखा है डायग्राम इज गिविंग फिगर, ठीक है, because these antibody are found in blood, ठीक है, सारी एंटीबॉडी ब्लड में मिलती हैं। द रिस्पॉन्स आईजीडी ब्लड में नहीं मिलती इसलिए नहीं दे रखी, ठीक है। आईजीए, आईजीएम, आईजीई, आईजीजी, ये चारों की चारों कहां प्रेजेंट होती हैं, ब्लड के अंदर प्रेजेंट होती हैं, फाउंड इन ब्लड। जबकि आईजीडी, आईजीडी की बात करते हैं जो नहीं दे रखी, वो बी लिम्फोसाइट की सरफेस पर होती है, ठीक है। मैं लिख, लिख दे रहा हूं इसको अलग से, इससे आपको याद रहे। आई जी डी, सर ये क्यों नहीं दे रखी, क्योंकि ब्लड की बात चल रही है, present on, present on surface of B lymphocyte, present on surface of B lymphocyte, ठीक है। The response is also called humoral immuno. भाई, अरे भाई निकल गया।
इसी को बोलते हैं ह्यूमोरल इम्यून रिस्पॉन्स। ह्यूमोरल का मतलब एंटीबॉडी मीडिएटेड, क्योंकि एंटीबॉडी बॉडी फ्लूइड में होते हैं। क्लियर बिल्कुल। These one of the two types of acquired immunity, ठीक है। एक तो होगी एंटीबॉडी मीडिएटेड, बताई थी मैंने आपको, ठीक है। एंड सेकंड टाइप क्या होती है, सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स, जिसको आप सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स ही बोल सकते हो, T lymphocyte mediated immune response ही बोल सकते हो, ठीक है, सीएमआई भी बोल सकते हो, सीएमआई, ठीक है, हर टाइप के बता दिया। वेरी ऑफ्टन, ठीक है, when some human organ like heart, eye, liver, kidney, ठीक है, फेल टू फंक्शन सेटिस्फैक्टरी, ठीक है, organ transplantation is the only remedy to enable the, ठीक है, patient to live a normal life. Then a search begin to find the substance donor, ठीक है, why it is that the organ cannot be taken from just anybody. मैंने बताया ना, आप किसी भी बॉडी से वो ऑर्गन लेकर के ट्रांसप्लांट नहीं करा सकते, क्योंकि आपकी सीएमआई सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, समझना, जो एक्वायर्ड इम्यूनिटी का पार्ट है वो डिसाइड करेगी ये अपना है या पराया, इसको एक्सेप्ट करना है रिजेक्ट करना है। तो टिश्यू रिजेक्शन में जो पार्टिसिपेट करती है वो सीएमआई है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी है। क्लियर बिल्कुल, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। तो ग्राफ्ट, ग्राफ्ट का मतलब है graft from just any source, कोई भी सोर्स हो सकता है, एनिमल हो सकता है, कोई दूसरा, कोई कुछ भी हो सकता है, ठीक है, any source can, any source, ठीक है, कहीं से भी हो सकता है। यहां पर जो टिश्यू मैचिंग होती है, टिश्यू मैच, क्या क्या चीज मैच करते हो यहां पर टिश्यू ग्राफ्ट में, ठीक है, ग्राफ्टिंग में टिश्यू ग्राफ्ट के अंदर आप क्या क्या करोगे, टिश्यू ग्राफ्टिंग जब भी होगी या ट्रांसप्लांटेशन जब भी होगा तो आप टिश्यू मैचिंग करोगे, टिश्यू मैचिंग करोगे, ब्लड ग्रुप मैचिंग करोगे। इसके अलावा आप एक स्पेशल टाइप की प्रोटीन होती है, ठीक है, ठीक है, इसको हेला भी बोलते हैं, ठीक है, H HLA human leucocyte antigen, HLA human leucocyte antigen, antigen present on surface of WBC, present on surface of leucocyte, हेला दो प्रकार के होते हैं, एक तो एम एच सी वन, एक होता है M H C two. Major histocompatibility complex one और मेजर हिस्टोकॉम्पेटेबिलिटी कॉम्प्लेक्स टू, ये दो टाइप के हेला होते हैं। हेला मतलब समझा दिया मैंने, human leucocyte antigen, antigen which present on surface of human leucocyte. समझे नहीं समझे? यस या नो? ऐसे ल्यूकोसाइट की सरफेस पर होते हैं, डब्ल्यूबीसी की सरफेस पर होते हैं, इनकी भी मैचिंग होती है। जब भी टिश्यू ग्राफ्टिंग होती है, समझना, ये तीन चीजें मैच की जाती हैं और इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होगा? C M I, C M I, cell mediated immunity, वो आइडेंटिफाई कर रही है, करती है क्या करना है क्या नहीं। Blood group matching are essential before undertaking any graft transplant and even after the patient has to, हाँ, और जब भी टिश्यू ग्राफ्टिंग होती है तो इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग दी जाती है, ध्यान रखना, इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स हमेशा दी जाती हैं, ठीक है भाई। ऐसी ड्रग क्यों दे रहे हैं इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग? क्योंकि इम्यून सिस्टम ही तो टिश्यू को एक्सेप्ट और रिजेक्ट करता है। इस क्लास के अंदर अगर किसी मुझे, जैसे क्लास ये है मेरी, बहुत अच्छे बच्चों की क्लास है, मुझे इस क्लास में किसी दुष्ट बच्चे को बिठाना है तो कैसे बैठेगा? वो दुष्ट बच्चा आएगा, उस क्लास के बच्चों को कुछ ना कुछ पर डे खिलाएगा पिलाएगा, ठीक है, दोस्ती करेगा, ठीक है, और स्पेशली सबसे जल्दी दोस्ती अगर आप नॉर्मल लाइफ में देखोगे तो ऐसे पदार्थ जो कहीं ना कहीं ब्रेन पर आपके मूड को सप्रेस करते हैं, समझना मेरी बात, उन जो मैं ड्रग्स कराऊँगा अभी इसके अंदर आज, ठीक है, तो ऐसी चीजें कराने से क्या होगा, आपका ब्रेन सप्रेस होता है। जब मानो ड्रिंक ले लो, ठीक है, कोई टोबैको सबस्टेंस ले लो, ठीक है, टोबैको तो स्टिमुलेंट का काम करेगी, ड्रिंक ही ले लो, ठीक है, जो एकदम आपके सोचने समझने की शक्ति को भ्रमित कर दे, ठीक है, तो ऐसी चीजें खिलाई जाएँ तो बच्चा डिसाइड नहीं कर पाएगा कौन अपना है कौन पराया। यानी जब भी कोई ऑर्गन ट्रांसप्लांट करना होता है तो इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग देने होते हैं, जिसकी वजह से आसानी से हम ऑर्गन को धीरे से चुपके से ट्रांसप्लांट कर देते हैं बॉडी के अंदर, ठीक है। और ये ड्रग लंबे समय तक चलते हैं, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए नहीं होते, लंबे समय तक देने होते हैं, जिससे कि फिर धीरे धीरे डोज कम की जाती है, ठीक है। साइक्लोस्पोरिन बड़ा कॉमन ड्रग है जो इस दौरान दिया जाता है, समझे? चलो आ जाओ NCERT, तभी चल समझ पाओगे कि NCERT की एक लाइन को समझना पड़ेगा। अगर किसी गधे बच्चे को यह लगता है कि NCERT रीड करने से NCERT हो जाती है तो गधा है, गधा ही रहेगा, समझ रहे हो? दस बार पचास बार पढ़ लो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। जब तक आपकी NCERT की एक लाइन क्लियर नहीं होगी कोई मतलब नहीं है NCERT पढ़ने का, ठीक है। तो इम्यूनोसप्रेसिव आपको ड्रग देने पड़ेंगे लगभग लगभग लाइफ टाइम। तो बॉडी इज एबल टू, ठीक है, differentiate self and non-self and cell mediated immunity responsible for rejection of tissue graft. Direct question मिलेगा आपको यहां से, डायरेक्ट क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलेगा। जैसे एक दो क्वेश्चन आए हुए हैं, मैंने यहाँ भी रख दिए और लास्ट में भी है। जैसे 2022 में आया हुआ क्वेश्चन है आपके सामने, 2022, ठीक है। Which of the following graft rejection in transplantation of organ, जरा बताओ कौन सा होगा? Cell mediated immunity, inability of recipient to differentiate between the self non self, या ह्यूमरल इम्यूनिटी या ऑटो इम्यूनिटी। ऑटो नहीं होगी, ये नहीं होगी, ये भी नहीं होगी, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी होगी। यस या नो? अरे वाह, जबरदस्त, सुपर। नेक्स्ट, अच्छा ये ट्वेंटी, ये सत्रह क्वेश्चन है, ठीक है। Transplantation of tissue organ fail often due to non acceptance by the patient body, which type of immune response is responsible for such rejection? देखो लगातार आ रहा है क्वेश्चन, समझ रहे हो? तो आपको इसको रंग से पकड़ना पड़ेगा, क्लियर है? तो देखो autoimmunity, cell mediated immunity, humoral immunity या फिजियोलॉजिकल इम्यून रिस्पॉन्स। तो समझ में आ रहा है cell mediated immunity, C M I, I या नहीं आई? आई, आई, बहुत बढ़िया, C M I, cell mediated immunity. अब बताओ कोई डाउट? कोई डाउट? कंसेप्ट क्लियर हुआ? मजा आया? तो एक बार दिल से आग लगाओ यार, एनर्जी चाहिए।
दिल से आग लगाना है, एनर्जी चाहिए बहुत ज्यादा। अरे मैं तो भाई बच्चों, सभी बच्चों को दिल से आग लगाना है, ठीक है। इसके लिए आपको तीली की जरूरत नहीं है, तो दिल से आग लगाना है ना।
अच्छा तिल, अच्छा आपने जोक मारा था।
<laughs>
ओके।
ठीक है, यस। तो देखो यार बच्चों, आप लोगों के लिए सर बिल्कुल डटे पड़े हैं और हम लोग भी पूरी कोशिश करेंगे कि सर का साथ दे सके, ठीक है। तो आज सुबह जो है, एक सॉरी कल सुबह, कल सुबह जो है मैं लेके आऊँगा मोल कॉन्सेप्ट आपके लिए, तो 8 बजे, और मोल कॉन्सेप्ट में आपको सारी थ्योरी कराई जाएगी, PYQ कराए जाएँगे, क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराई जाएगी, सारा कुछ कराया जाएगा।
क्या बात,
आप लोगों को बस 30-40 दिन इसी तरह से सुबह से शाम तक हम लोगों के साथ रहना है, पूरा रिवीजन हो जाएगा। जिन बच्चों के जो टॉपिक कमजोर होंगे वो पूरे हो जाएँगे, और साथ-साथ में आपको बहुत सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी कराई जाएगी। बस इसी तरह से लगे रहो। मैं देख रहा हूँ कि चैट जैसे बैच में चलती है बिल्कुल वैसे ही चल रही है, है ना सर? जैसे बैच में बच्चे चैट देते हैं।
बड़ा अच्छा लग रहा है यार बच्चों, बड़ा अच्छा लग रहा है और, और अच्छा करते रहेंगे आपके लिए, पढ़ते रहो। ये सी एम आई तो मुझे भी समझ में आ गया कि सी एम आई ही होगा इसमें, ठीक है, हाँ ठीक है,
हाँ, सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी बता देता हूँ, सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी और C M I is the answer, जैसे कि MD SIR ने बोला।
C M I is the answer.
इवनिंग में बेटा मॉलिक्यूलर का है टॉपिक, करेंगे हम लोग, ठीक है। और, आ, smart one shot का मीनिंग समझ लो, आपको 4-5 घंटे वैसे भी चैप्टर, बड़ा चैप्टर रिवाइज करने में लगते हैं, तो smart one shot के थ्रू हम लोग रिवाइज करा रहे हैं,
जूस पी लो।
Yes, to the point, concise पढ़ाई।
है ना, ठीक है। हाँ
हाँ
चलिए पढ़िए।
ठीक है, चलो बेटा पढ़ो।
कंटिन्यू करते हैं ना। अच्छा एक हाँ भाई साउंड परफेक्ट है ना? अच्छा ओके डन, सीख गया <laughs> भाई, ठीक है। टीम आई कुछ सिखा के गई आज, ठीक है, तो कंटिन्यू करते हैं, ठीक है, जबरदस्त, super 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 super, okay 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 okay, continue. Next आ जाओ भाई, एक्टिव और पैसिव इम्यूनिटी बहुत मस्त है, जबरदस्त है, और क्वेश्चन आता है इस पर, ठीक है भाई। एक्टिव क्या है, पैसिव क्या है? भाई एक्टिव का मतलब जहाँ पर खर्चा होता है, पैसिव का मतलब फ्री फोकट में, ठीक है। जैसे आपको भाई पैसे कमाने पड़ते हैं क्या भाई, कुछ बच्चे बाकी में मेहनत करते हैं, पढ़ाते हैं, यानी क्या क्या मेहनत करते हैं, तब जाकर के वो पढ़ पाते हैं, मुझे पता है ये वाली बात, पर मोस्टली मैं बात कर रहा हूं, मोस्टली बात करता हूं भाई, मम्मा पापा कमाते हैं, बच्चे उड़ाते हैं, मतलब मान लो, ठीक है। तो एक्चुअल में आप जो पैसे अर्न कर रहे हो, यानी अर्न नहीं कहेंगे, मम्मा पापा से ले रहे हो, बिना मेहनत के ले रहे हो, पैसिवली ले रहे हो, लेकिन मम्मा पापा उसको एक्टिवली अर्न कर रहे हैं, ठीक है। यानी जहाँ पर एनर्जी, एनर्जी यूज होती है, जहाँ काम करना पड़ता है, वो एक्टिव है। बिना काम के फ्री फोकट में कोई चीज मिल रही है, वो पैसिव है। क्लियर है? तो अब हम बात करेंगे एक्टिव और पैसिव इम्यूनिटी की। इस पूरे पैरा को मैं सिंगल फ्लो चार्ट में कन्वर्ट कर रहा हूँ। Active and passive immunity. Active immunity का केस क्या होगा, मैंने बताया ना, जहाँ पर एनर्जी यूज हो रही है, एंटीबॉडी प्रोड्यूस बाय होस्ट। अगर होस्ट को एंटीबॉडी बनाने पड़ेंगे ना, समझ रहे हो ना मेरी बात, होस्ट को अगर एंटीबॉडी फॉर्मेशन करना पड़ेगा, होस्ट को अगर एंटीबॉडी फॉर्मेशन करना पड़ेगा तो एक्टिव इम्यूनिटी है। क्लियर है बिल्कुल। होस्ट को अगर एंटीबॉडी फॉर्मेशन करना पड़ेगा तो एक्टिव इम्यूनिटी है। अगर प्रिपेयर्ड एंटीबॉडी होस्ट को प्रोवाइड करा दिए जाएँ, प्रिपेयर्ड एंटीबॉडी होस्ट को प्रोवाइड करा दिए जाएँ, पैसिव इम्यूनिटी है। सिंपल सी बात, ठीक है। अब एक्टिव इम्यूनिटी की बात करता हूँ, जिसमें काम करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, वो लंबे समय तक चलती है। जो कम टाइम के अंदर मिल जाए, कम टाइम के अंदर मिल जाए, वो शॉर्ट ड्यूरेशन की होती है, ठीक है। तो ये शॉर्ट लाइफ होती है, वो लॉन्ग लाइफ होती है। ये लॉन्ग लाइफ होगी, सॉरी मेहनत करने पड़ रही है, लॉन्ग लास्टिंग। जबकि इसकी बात करते हैं शॉर्ट ड्यूरेशन, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होती है। भाई जब बनी हुई चीज मिलेगी, आपने मेहनत ही नहीं की तो शॉर्ट ड्यूरेशन काम करेगी। हाँ, आपने अगर मेहनत की है, समय लगाया है, तभी तो कहता हूं अगर आप पढ़ाई कर रहे हो, ईमानदारी से कर रहे हो, ये काम आएगी, हंड्रेड परसेंट काम आएगी, लंबे समय तक काम आएगी, लॉन्ग लास्टिंग, लंबे समय तक काम आएगी। समझना मेरी बात। तो अगर मैं बात करता हूं एक्टिव इम्यूनिटी, तो उसको आप डिवाइड कर सकते हो नेचुरल और आर्टिफिशियल के अंदर। सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे यहीं से। ऐसे इसको भी आप डिवाइड कर सकते हो नेचुरल और आर्टिफिशियल के अंदर, ठीक है। तो natural and artificial, natural active and artificial, artificial active. ऐसे ही नेचुरल पैसिव और आर्टिफिशियल पैसिव, ठीक है। अब इसकी अगर बात की जाए, हाँ, अब नेचुरल एक्टिव का मतलब है समझना, नेचुरली बॉडी के अंदर, नेचुरली बॉडी के अंदर एंटीबॉडी फॉर्मेशन कब होगा? किसी को कोरोना का इंफेक्शन हो गया, अब कोरोना कोरोना इसलिए यूज कर रहा हूं क्योंकि ये पूरी इंडिया में इंफेक्शन हुआ है। किसी को नेचुरली कोरोना का इंफेक्शन हो गया तो क्या हो गया? नेचुरल एक्टिव इम्यूनाइजेशन। समझना मेरी बात, नेचुरली कोरोना का इंफेक्शन हो गया तो बॉडी के अंदर क्या होंगे? एंटीबॉडी फॉर्मेशन। बॉडी को एंटीबॉडी फॉर्मेशन करना पड़ेगा ना, ठीक है। ऑल इन्फेक्शन, रट्टा नहीं मारोगे, जितने भी टाइप के इन्फेक्शन होते हैं ना, it is a natural active immunization, all infection. Example क्या लोगे? कुछ भी पूछ ले आपसे, all infection, all infections of body, body के सारे के सारे इन्फेक्शन। आर्टिफिशियल की अगर बात की जाए तो आर्टिफिशियल का एग्जांपल क्या देने वाले हो आर्टिफिशियल का? भाई आर्टिफिशियल का मतलब है बने हुए, बने हुए नेचुरली, समझ रहे हो ना मेरी बात? सॉरी नेचुरली नहीं, आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल एक्टिव का मतलब क्या है भाई? आप नेचुरल इन्फेक्शन की बात नहीं कर रहा हूं, आप बॉडी को इंड्यूस कर रहे हो, बॉडी को इंड्यूस कर रहे हो एंटीबॉडी बनाने के लिए, क्योंकि एक्टिव दोनों केस में एंटीबॉडी बनेंगे, एक नेचुरल इन्फेक्शन की वजह से और एक वैक्सीनेशन की वजह से। भाई वैक्सीनेशन से भी तो एंटीबॉडी बनते हैं। तो यहां पर आ जाएगा ऑल वैक्सीनेशन, या वैक्सीनेशन लिख देता हूं मैं, हाँ बस ऑल लिख सकते हो, ऑल वैक्सीनेशन।
ऑल वैक्सीनेशन, टीकाकरण भी बोलते हैं वैक्सीनेशन को। जितने भी टाइप के वैक्सीनेशन होते हैं, टीकाकरण, वैक्सीनेशन, जो आप लगवाते हो कोरोना की वैक्सीन, तो क्यों लगवा रहे हो? बॉडी के अंदर उसके एंटीबॉडी फॉर्मेशन हो जाए, मेमोरी सेल बन जाए, इसलिए। तो ये रट्टा नहीं मारना, ये ट्रिक से आपको याद रखनी है। अब आया हूं यहां पर पैसिव। पैसिव का मतलब क्या है? बॉडी को एंटीबॉडी फॉर्मेशन ना करने पड़े, आप कहीं और से एंटीबॉडी प्रोवाइड करा दो, ठीक है। बॉडी को एंटीबॉडी फॉर्मेशन ना करना पड़े, आप कहीं और से एंटीबॉडी बॉडी को प्रोवाइड करा दो, वो क्या हो गया? पैसिव हो गया। जैसे अगर मैं बात करता हूं नेचुरल पैसिव, नेचुरल पैसिव तो छोटा सा नन्ना मुन्ना बच्चा जब जन्म लेके बाहर आता है तो मदर का फर्स्ट मिल्क कोलेस्ट्रम उसको मिलता है, उसमें आईजीए एंटीबॉडी होते हैं जो मदर से पैसिवली, उसको बनाने नहीं पड़ रहे, मदर के फर्स्ट मिल्क कोलेस्ट्रम से पैसिवली मिल रहे हैं। और जब वो यूट्रस में होता है तो प्लेसेंटा, प्लेसेंटा इसको हिंदी में अपरा बोलते हैं, प्लेसेंटा के थ्रू भी उसको एंटीबॉडी मिलते रहते हैं, स्पेशली आईजीजी एंटीबॉडी, ठीक है। तो अगर मैं बात करता हूं यहां पर दो एंटीबॉडी की बात करेंगे, एक कोलेस्ट्रम, कोलेस्ट्रम, और दूसरा एग्जांपल यहां पर यूज करोगे कोलेस्ट्रम के अलावा प्लेसेंटा। कोलेस्ट्रम के थ्रू आपको मिलते हैं, बच्चे को मिलते हैं आईजीए, ठीक है, मदर के फर्स्ट मिल्क के अंदर, और प्लेसेंटा के थ्रू जो मिलते हैं वो है मिलते हैं आईजीजी। बस ऐसे याद रखो, क्योंकि आईजीजी सबसे स्मॉलेस्ट एंटीबॉडी होते हैं जो प्लेसेंटा को क्रॉस करने में कैपेबल होते हैं। कोलेस्ट्रम में आईजीए एंटीबॉडी होते हैं, ठीक है। आर्टिफिशियल यानी यहां पर भी बने हुए एंटीबॉडी मिल रहे हैं, पर आर्टिफिशियल आप लैब में उन एंटीबॉडी को बना रहे हो, लैब में उन एंटीबॉडी को बना रहे हो। जैसे किसी को स्नेक बाइट कर लेता है तो एंटीवेनम देना पड़ता है ना, या जब आपके चोट लग जाती है तो एटीएस का इंजेक्शन लगवाते हो, एंटी टेटनस सीरम, उन सब के अंदर एंटीबॉडी होते हैं, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखो, इसका एग्जांपल दो ही होंगे, एंटी टेटनस सीरम एटीएस, और दूसरा एग्जांपल याद रखना anti venom, anti venom, venom snake poison को बोलते हैं। तो जब स्नेक बाइट कर लेता है, सांप खा लेता है, तो उस समय जो आपको इंजेक्शन दिए जाते हैं एंटी वेनम, उसमें एंटीबॉडी जो लैब में प्रिपेयर होते हैं। और जब चोट लग जाती है तब भी आपको एक इंजेक्शन लगता है एटीएस, वैक्सीन नहीं है, anti tetanus serum, serum containing antibody, ठीक है, सीरम, सीरम कंटेनिंग एंटीबॉडी, वो एंटीबॉडी होते हैं जो लगाए जाते हैं और प्रोटेक्ट करते हैं। यहां तक समझ में आया नहीं आया?
कोई डाउट यार लगा दो यार एक बार आग। हाँ एंटी वेनम, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, एंटी वेनम। अब बताओ यहाँ तक कोई डाउट एक्टिव और पैसिव में? अब NCERT की एक लाइन देख लो, कुछ है ही नहीं NCERT. अगर कंसेप्ट क्लियर है ना तो NCERT आपकी एक एक लाइन कवर होती है। When a host is exposed to antigen which may be in the form of living or dead microbe या अदर प्रोटीन्स या antibody are produced in the host body. जब भी इनसे इंटरेक्ट करेगा, ठीक है, अदर प्रोटीन से, तो क्या होगा? एंटीबॉडी फॉर्मेशन होगा, एंटीबॉडी फॉर्मेशन होगा बॉडी के अंदर। This type of immunity is called active immunity. जब भी बॉडी को एंटीबॉडी बनाने पड़े, बॉडी को एंटीबॉडी फॉर्मेशन करना पड़े, तो active immunity. Active immunity is slow, भाई मेरा स्लो होती है ये, ठीक है, टाइम टेकिंग होती है, समझ रहे हो, पर लॉन्ग लास्टिंग होती है, लंबे समय तक काम करती है, ठीक है, and take time to give its full effective response, ठीक है, injecting the microbes directly during immunization या infection, infectious organism getting access into body during the natural infection, यानी या तो इम्यूनाइजेशन हो या नेचुरल इन्फेक्शन हो, ये दोनों बेहतरीन एग्जांपल हैं एक्टिव इम्यूनिटी के, जिसमें इम्यूनाइजेशन यानी वैक्सीनेशन ये आर्टिफिशियल एक्टिव इम्यूनिटी का एग्जांपल है और इन्फेक्शन नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी का एग्जांपल है, ठीक है। Induced active immunity when readymade बनी हुई readymade antibody are directly giving to the, ठीक है, directly giving to the to protect the body against the foreign agent. आप बने हुए एंटीबॉडी देते हो तो पैसिव है। अब बने हुए एंटीबॉडी अगर आप कोलेस्ट्रम के थ्रू देते हो, कोलेस्ट्रम के दे, देते हो, देते हो तो ये क्या, क्या हो गई, येलो फ्लूइड होता है, येलोइश फ्लूइड कोलेस्ट्रम जो मदर का फर्स्ट मिल्क होता है, तो ये भाई नेचुरल हो गई, ठीक है, नेचुरल हो गई, जिसके अंदर स्पेशली कौन से एंटीबॉडी होते हैं, आईजीए एंटीबॉडी होते हैं, या मदर से फीटस को प्लेसेंटा के थ्रू मिलते हैं, प्लेसेंटा के थ्रू ड्यूरिंग प्रेगनेंसी मिलते हैं, समझना। तो ये बहुत प्यारा एग्जाम्पल है, ठीक है, आप समझ रहे हो, natural active immunity, natural passive immunity का, नेचुरल पैसिव इम्यूनिटी का। और एक एग्जांपल मैंने बताई दिया है आपको, एटीएस और एंटी वेनम, ये लैब में बनते हैं एंटीबॉडी, तो लैब में बने हुए एंटीबॉडी दे दोगे तो ये आर्टिफिशियल पैसिव इम्यूनिटी हो गई, ठीक है। बस ऐसे याद रखो, अगर एंटीबॉडी बनाने पड़ रहे हैं एक्टिव, बने हुए दे रहे हो पैसिव, एंटीबॉडी नेचुरली इंड्यूस होने से बन रहे हैं तो नेचुरल एक्टिव, और आप इंड्यूस करके बनवा रहे हो तो आर्टिफिशियल एक्टिव। क्लियर है बिल्कुल। एंटीबॉडी नेचुरली मिल रहे हैं नेचुरल पैसिव, एंटीबॉडी लैब में बना करके दे रहे हो तो आर्टिफिशियल पैसिव। अब बताओ समझ में आया नहीं आया, हाँ या ना?
तो भाई ये पूरा कंप्लीट होता है यहाँ से एक्टिव पैसिव। जरा कोई रिस्पॉन्स दो फटाफट, रिस्पॉन्स दो फटाफट, रिस्पॉन्स चाहिए भाई, रिस्पॉन्स फटाफट रिस्पॉन्स चाहिए। हाँ भाई फटाफट रिस्पॉन्स चाहिए। अरे D immunoglobulin A, yes absolutely right भाई। जब भी हम येलो येलोइश फ्लूइड की बात करते हैं, समझ रहे हो, तो कोलेस्ट्रम की बात चल रही है लैक्टेशन के दौरान। आईजीए, आईजीए इम्यूनोग्लोबुलिन ए दोगे। कहां पूछा गया है? NEET one two zero one nine के अंदर, उन्नीस सौ, समझ रहे हो। ये अभी लेटेस्ट क्वेश्चन भी आए हुए हैं, लास्ट में रखे हैं मैंने, जिससे थ्योरी एक बार कंप्लीट हो जाए, समझ रहे हो। चलो आगे बढ़ते हैं। तो येलोइश देखो अरे भाई दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी में भी आया क्वेश्चन है, कोविड जब री हुआ था। अगेन क्या आ जाएगा यहाँ पर? ये एक्टिव है पैसिव है? पैसिव इम्यूनिटी है, डी आ जाएगा, पैसिव इम्यूनिटी, ठीक है, बने हुए एंटीबॉडी, पैसिव इम्यूनिटी है। अब आ जाओ वैक्सीनेशन एंड इम्यूनाइजेशन। क्या है वैक्सीनेशन, जिसको इम्यूनाइजेशन, इस पूरे पैरा को समराइज कर रहा हूं मैं, ठीक है। सबसे पहले तो बताना चाहिए वैक्सीनेशन किस पर बेस्ड है, क्यों वैक्सीन लगवा रहे हो भाई। आज मैं टीकाकरण करवा रहा हूं, वैक्सीन लगवा रहा हूं, इसलिए लगवा रहा हूं कि इंफेक्शन, क्यों लगवा रहा हूं वैक्सीन, इसलिए लगवा रहा हूं फ्यूचर में मुझे इंफेक्शन ना हो, ठीक है, यानी प्रोफाइलैक्सिस, यानी मेमोरी बेस्ड है। वैक्सीनेशन किस पर बेस्ड है? मेमोरी, मेमोरी बेस्ड है। पहली बात क्लियर है बिल्कुल, मेमोरी बेस्ड है। Pathogen quickly, the principle of immunization या vaccination is based on memory. किस पर बेस्ड है? मेमोरी पर बेस्ड है, ठीक है। तो वैक्सीनेशन, अ वैक्सीनेशन क्या है भाई? आपने लैब के अंदर कुछ पैथोजन को डिजाइन किया, ठीक है, मतलब बॉडी को आप आर्टिफिशियली इंड्यूस कर रहे हो एंटीबॉडी बनाने के लिए, यह है वैक्सीनेशन। अब इंड्यूस करने के लिए हो सकता है आप कंप्लीट पैथोजन को यूज कर लो, या पैथोजन को बिल्कुल वीक करके यूज कर लो, या पैथोजन में किसी उस पार्ट को यूज करो जो इम्यूनाइजेशन में यूज होता है, समझ रहे हो, या उस पार्ट को बनाने वाले डीएनए को भी यूज कर सकते हो, समझना मेरी बात, ठीक है। तो समझना, इसी को मैं डिवाइड करता हूं वैक्सीनेशन को। तो वैक्सीनेशन को थ्री पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, first generation, second generation, third generation vaccine. भाई फर्स्ट जनरेशन वैक्सीन की अगर बात की जाए ना, तो इनको बोलते हैं होल ऑर्गेनिज्म वैक्सीन। स्टार्टिंग में जो वैक्सीन बने थे तो होल ऑर्गेनिज्म वैक्सीन थे, ठीक है। इनको हम क्या करते थे भाई, पूरे के पूरे पैथोजन को बॉडी के अंदर इंड्यूस कर दिया जाता था, ठीक है। नो डाउट भाई इंसान बीमार होता था, ठीक है, जिसकी वजह से दिक्कत आती थी। तो अब दो तरीके थे वैक्सीनेशन के लिए, या तो उसको मार दिया जाए, किल कर दिया जाए, ऐसा किल करो कि सरफेस एंटीजन ना बिगड़े उसके, अगर सरफेस एंटीजन ही बिगाड़ दिए तुमने तो क्या इम्यूनाइजेशन करोगे, ठीक है, नहीं हो पाएगा। तो आप किल्ड पैथोजन यूज करो या वीक पैथोजन यूज करो। वीक का मतलब है जो कमजोर है, जैसे मानो आपने शेर के बच्चे को, जैसे मानो गाँव है, उस गाँव वाले लोगों को आपको इम्यूनाइज करना है, यानी उनकी मेमोरी के अंदर शेर को डालना है कि यार शेर ऐसा होता है, आए तुम पकड़ के मार लेना। तो हमने दो तरीके हैं, एक तरीका क्या है कि शेर को मारा हमने, शेर को मारा, उसकी बॉडी के अंदर भूसा भरा, गाय का चारा, ठीक है, और उसको लेकर के आए। देखने में शेर लग रहा है, डेड बॉडी है उसकी, लेकिन ठीक है, तो गाँव वाले पहचाने, अच्छा ऐसा शेर होता है, ठीक है, पर एक्चुअल में उसको चलता फिरता शेर नहीं दिखा, शेर की समझ रहे हो ना, तो थोड़ा समझ में आया पर बहुत अच्छा समझ में नहीं आया। तो होल ऑर्गेनिज्म के अंदर आप किल्ड पैथोजन भी यूज कर सकते हो, किल्ड पर बहुत मजेदार नहीं होते, ठीक है, पर लाइव एट्यूनेटेड, आपने शेर के बच्चे को कई जनरेशन तक बकरी के बच्चे के साथ रखा, समझना मेरी बात, गोट के बेबी के साथ कई जनरेशन तक रखा, तो वो तो वो बच, जानेगा नहीं कि, कि पैथोजेनिसिटी भी मतलब खूखार भी कोई चीज चीज होती है, ठीक है। तो आगे जाकर के दे नहीं देख, आजकल देखे होंगे आपने बहुत सारे आ, मतलब रिसोर्ट्स के अंदर या कई जगह ऐसी चीजें हो रही हैं जहाँ शेर आदमियों के साथ खेल रहे हैं, उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं, मतलब चल रहे हैं। तो मतलब वो क्या है, वो वो शेर हैं जिनको बकरी के बच्चे के संग पाला गया है, तो उनकी वो मतलब कहते हैं ना वो डेंजरस जो चीजें होती हैं वो उनकी सप्रेस हो चुकी हैं, वो कभी शिकार करना नहीं जानते, उनको हाथ से खिलाया तो ही समझ पाते हैं। तो कहते हैं डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए, डिपेंडेंसी आपको कमजोर बनाती है, शेर को भी कमजोर बना डाला। समझ रहे हो ना मेरी बात? आ जाओ, ओशो को सुनते हो जरा जाओ। तो दो तरीके हैं, होल ऑर्गेनिज्म वैक्सीन, पूरे के पूरे ऑर्गेनिज्म को बॉडी में डाल दो, या तो मार के डाल दो या कमजोर करके डाल दो। कमजोर को बोलते हैं एट्यूनेटेड, समझ रहे हो, एट्यूनेटेड। मैं दूँगा ब्रेक अभी नहीं, ठीक है, आ, सात बजे दूँगा ब्रेक, ठीक है, सेवन पी एम पे पाँच मिनट का ब्रेक दूँगा, उसमें मैं भी दो घूंट पानी पी लूँगा, ठीक है, और तुम भी पानी नहीं पी लेना, क्योंकि फिर मैं नौ बजे खत्म कर दूँगा, दो घंटे का लगातार लेकर के नौ बजे लेक्चर खत्म कर दूँगा, ठीक है। सात बजे ब्रेक दूँगा, नौ बजे पूरा एकदम ब्रेन में सेट होगा, इंक्लूडिंग ड्रग्स, खतरनाक तरीके से, ठीक है, ठीक है। होल ऑर्गेनिज्म किल्ड या लाइव एट्यूनेटेड वीक, इसको वीक भी बोलते हैं, ठीक है। तो आज की डेट के अंदर आप जो वैक्सीन लगवाते हो ना, जैसे बीसीजी की वैक्सीन लगवाते हो, बीसीजी, ठीक है, ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस की वैक्सीन होती है, जन्म लेते ही लगती है बच्चे को, या ओरल पोलियो वैक्सीन लगवाते हो, या स्मॉल पॉक्स, एटसेट्रा, छोटी माता, इन सब की जो वैक्सीन होती है ना, इसमें लाइव एट्यूनेटेड पैथोजन होता है, लाइव होता है पर कमजोर होता है, समझ रहे हो ना, ठीक है, लाइव एट्यूनेटेड पैथोजन होता है, ठीक है, और किल्ड भी होते हैं इसके अंदर, किल्ड भी होते हैं, दोनों टाइप के होते हैं, तो इसको होल ऑर्गेनिज्म वैक्सीन बोलते हैं। अच्छा, सेकेंड जनरेशन में हमने क्या किया, हमने कहा यार थोड़ा टेक्नोलॉजी सीख गए, ये एक्चुअल में हम बॉडी को इम्यूनाइज करा रहे हैं, उसमें पूरे पैथोजन की जरूरत है एक्चुअल में क्या नहीं, तो समझ में आया पूरे पैथोजन की जरूरत नहीं है तो पूरे पैथोजन को बॉडी में क्यों डाला जा रहा है? तो उन्हें क्या किया जाए यार, पैथोजन के उस पार्ट को, उस पार्ट को यूज करो जो वैक्सीनेशन के लिए जरूरी है। जैसे क्या भाई, सरफेस एंटीजन ही तो होते हैं, यस। तो हमने क्या किया, उन सरफेस एंटीजन को निकालना तो मुश्किल था पैथोजन से, हमने उन सरफेस एंटीजन को बनाने वाले जीन को ढूंढा, डीएनए को ढूंढा, उस डीएनए को हमने किसी प्लाज्मिड के साथ जोड़ करके रिकॉम्बिनेंट बनाया, उस रिकॉम्बिनेंट को किसी होस्ट में डाल करके हमने ट्रांसफॉर्मेशन किया और होस्ट के अंदर उस प्रोटीन का फॉर्मेशन हुआ, उसको आइसोलेट कर लिया। यानी वायरस बैक्टीरिया के सरफेस एंटीजन अब किसी होस्ट में रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से बन रहे हैं। इनको रिकॉम्बिनेंट, इससे फायदे क्या थे सोचो, अब पैथोजन नहीं डालना पड़ रहा बॉडी के अंदर, आपको उसके सरफेस एंटीजन डालने पड़ रहे हैं जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से बना रहे हो, ठीक है। तो सेकंड जनरेशन वैक्सीन हो गए, रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन बोलते हैं, जैसे हेपेटाइटिस बी का वैक्सीन, ये आपने रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से बनाया हुआ है, ठीक है। जैसे टॉक्सॉइड, अब टॉक्सॉइड क्या होते हैं, ये पूरा पैथोजन नहीं है, पैथोजन का एक पार्ट है, तभी इनको सब यूनिट वैक्सीन बोलते हैं। भाई थोड़ा सा मॉडिफिकेशन हुआ, पूरा ऑर्गेनिज्म यूज ही क्यों कर रहे हो भाई, उसकी उस यूनिट को यूज करो जो एक्चुअल में वैक्सीनेशन में पार्टिसिपेट करती है, सब यूनिट वैक्सीन, ठीक है। तो अब यूनिट में रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से आपने वैक्सीन बना ली, surface antigen, surface antigen, recombinant DNA technology से आपने सरफेस एंटीजन बना लिए, या टॉक्सॉइड, टॉक्सॉइड अगर आप किसी टॉक्सिन को, समझना मेरी बात, जैसे कुछ पैथोजन होते हैं जैसे डिप्थीरिया, डिप्थीरिया खुद कुछ नहीं करता, वो अपने अंदर से टॉक्सिन रिलीज करता है, समझना। अब टॉक्सिन बॉडी को प्रॉब्लम पहुंचाते हैं, तो अब अगर आप डिप्थीरिया का समझना वैक्सीन बनाओगे तो काम नहीं करेगा। तो एक्चुअल में बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो फाइट टॉक्सिन से कर रहा है। तो आपने क्या काम किया, ऐसे टॉक्सिन को आइसोलेट किया, उन टॉक्सिन को इनएक्टिव किया, और इनएक्टिव टॉक्सिन को टॉक्सॉइड बोलते हैं, समझना, इनएक्टिव टॉक्सिन को हम टॉक्सॉइड बोलते हैं, इनएक्टिव टॉक्सिन, टॉक्सॉइड होते क्या है, इनएक्टिव टॉक्सिन।
इनएक्टिव टॉक्सिन को टॉक्सॉइड बोलते हैं। फिर आगे जाकर के आपने कुछ ऐसी वैक्सीन बनाई जिनको सब यूनिट वैक्सीन बोलते हैं, जिसमें आप सब यूनिट का मतलब है टॉक्सिन को निकालते हो, इनएक्टिव करते हो, बॉडी में डाल देते हो वैक्सीनेशन के लिए, ठीक है। तो कौन सी वैक्सीन, बड़ा प्यारा एग्जांपल इसके लिए आप याद रखना, DPT, D P T, diphtheria pertussis tetanus, diphtheria pertussis tetanus, समझना मेरी बात, डिप्थीरिया पर्ट्यूसिस टेटनस, समझे? हाँ, डीपीटी, डिप्थीरिया पर्ट्यूसिस टेटनस, इन तीनों का भाई डिप्थीरिया की वैक्सीन, पर्ट्यूसिस की वैक्सीन, टेटनस की वैक्सीन, इन तीनों के टॉक्सिन को निकाल करके इनएक्टिव करते हैं और इनएक्टिव टॉक्सिन को बॉडी में यूज किए जाते हैं। बच्चे के जन्म लेते ही हम डीपीटी का वैक्सीन लगवाते हैं जो तीनों से सुरक्षा प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है। तो सब यूनिट हो गए। डीएनए वैक्सीन लेटेस्ट चल रही है आज की डेट में। भाई इसमें क्या है भाई, आप यहाँ रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हो, जरूरत क्या है, डायरेक्ट डीएनए को ही डाल दो ना। आपने डीएनए को मॉडिफाई किया, इस तरीके से मॉडिफाई किया है कि बॉडी में जाएगा और आपकी सेल से के डीएनए से जुड़ जाएगा, ठीक है, और आपकी बॉडी के अंदर उन प्रोटीन का फॉर्मेशन करेगा। आपको प्रोटीन अलग से लेने की जरूरत नहीं है। यानी इनको डीएनए वैक्सीन बोलते हैं, इनके डीएनए आपकी बॉडी के डीएनए से जुड़ करके कंटिन्यू इन प्रोटीन को बॉडी में बनाते रहेंगे, पर इनके साइड इफेक्ट भी होते हैं, ठीक है। तो अभी हेपेटाइटिस बी की थर्ड जनरेशन वैक्सीन भी बन गई है, ठीक है, हेपेटाइटिस बी की थर्ड जनरेशन वैक्सीन भी बन गई है, पर NCERT ने अभी सेकंड जनरेशन वैक्सीन की ही बात की है, NCERT। तो NCERT सिर्फ अभी सेकंड जनरेशन वैक्सीन की ही बात कर रही है, तो ध्यान रखना। तो थर्ड जनरेशन वैक्सीन को बस डीएनए वैक्सीन बोलते हैं, यानी यहाँ पर मॉडिफाइड डीएनए है जिसको हमने इस तरीके से मॉडिफाइड किया है कि बॉडी के अंदर इंजेक्ट किया जाए तो आपके अंदर उन प्रोटीन का फॉर्मेशन खुद कर देगा, किसी होस्ट में इन प्रोटीन के फॉर्मेशन की जरूरत नहीं है। तो ये हो गया वैक्सीनेशन, समझ में आया? मेमोरी पर बेस्ड है, समझ में आ गया होगा, इसमें तो कोई डाउट है नहीं। चलो इसमें समराइज कर दिया मैंने, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। अब रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से बनी हुई वैक्सीन के लिए ये पूछा जाता है, ये इस बार थोड़ा सा इन्होंने एनएमसी ने थोड़ा सा उसको स्पेसिफाई भी किया था, ठीक है, तो क्वेश्चन आ सकता है इसके ऊपर, very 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 important, latest syllabus के अकॉर्डिंग थोड़ा अपडेट किया है इन्होंने। Recombinant DNA technology has allowed to produce an antigenic polypeptide of pathogen in bacteria या ईस्ट, ठीक है। हेपेटाइटिस बी की अगर बात की जाए, हेपेटाइटिस बी के केस में ईस्ट के अंदर वैक्सीन बनी है, ईस्ट के अंदर, ठीक है। आपने हेपेटाइटिस समझना, हेपेटाइटिस बी के सरफेस एंटीजन को बनाने वाले डीएनए को, डीएनए, डीएनए, ठीक है, surface antigen of hepatitis B. इस डीएनए को आपने लिया और एक होस्ट ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम, ये क्या है एक तरीके से, ये वेक्टर है। इसको इसमें वेक्टर के संग जोड़ा और क्या बनाया जोड़ने के बाद, ये थोड़ा अपडेट है, ध्यान रखना है। ये एनएमसी ने वैक्सीन फॉर्मेशन का मैकेनिज्म दे रखा है और इसी को एक्सप्लेन कर रखा है थोड़ा सा, ठीक है। इसे क्या बनाया आपने, रिकॉम्बिनेंट, बायोटेक में कराऊँगा फिर से मैं। इस रिकॉम्बिनेंट को ट्रांसफर कर दिया ट्रांसफॉर्मेशन, किसमें कर दिया, इन ईस्ट, समझ रहे हो। ईस्ट कौन हो गया, होस्ट। इसने बनाया sir formation of hepatitis B surface antigen. इस तरीके से रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से बनी हुई सेकेंड जनरेशन वैक्सीन बनी थी, ठीक है। ईस्ट इसके अंदर होस्ट था। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लेटेस्ट इसको अपडेट किया गया है, इसलिए मैंने इसको ऐड कर दिया ढंग से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एलर्जी, एलर्जी में ज्यादा कुछ नहीं है, बस तीन चार बातें ध्यान रखनी है। एलर्जी का मतलब क्या है, बॉडी का समझना, बॉडी के इम्यून सिस्टम का हाइपर हो जाना, बॉडी के इम्यून सिस्टम का हाइपर एग्रेसिव हो जाना। जैसे जैसे आप मान लो, आप समझ लो मुझसे नाराज हो आप, ठीक है, मुझसे नाराज हो, मुझसे नाराज हो, और मुझसे नाराज होकर के मतलब नाराज थे, अचानक मैं सामने आया और गुस्सा आ गया आपको अचानक से, ठीक है। पहले भी मैं आता था, कोई दिक्कत नहीं थी, अचानक से नाराज हुए और गुस्सा आ गया आपको, आप समझ रहे हो। तो ये कहते ना आप, म, कहते आप बहुत एग्रेसिवली रिएक्ट कर रहे हो किसी के अगेंस्ट, तो ये होता है बेटा एक तरीके से एलर्जी। जैसे आप नॉर्मल दही खाया करते थे, ठीक है, आप समझ रहे हो, या आप नॉर्मल दूध पिया करते थे नॉर्मली, ठीक है, आपको अचानक से लैक्टोज इंटॉलरेंस हुई, तो जब भी दूध पिया आपने या मिल्क प्रोडक्ट लिया आपने तो आपको दिक्कत होना चालू हो गई, ठीक है। अचानक से जब बॉडी ऐसा बिहेव करती है, हाइपर एग्रेसिव हो जाती है किसी के अगेंस्ट, तो उसको एलर्जी बोलते हैं। और जिसके अगेंस्ट हाइपर एक्टिव होती है उनको एलर्जिन बोलते हैं। और एलर्जिन के रिस्पॉन्स में जो एंटीबॉडी बनते हैं वो आईजीई एंटीबॉडी होते हैं। ये तीन चार क्वेश्चन आते हैं, तो ध्यान रखना, ठीक है। तो when allergy, when You have gone to new place, ये बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल है। जैसे आप पॉलिन का टाइम आता है, पॉलिन का टाइम आता है, पॉलिन, पॉलिन तो जानते हो यार, बॉटनी पढ़ रहे हो, ठीक है। तो कुछ लोगों के अंदर वो पॉलिन जब रेस्पिरेटरी ट्रैक में जाता है उनको छींक आनी चालू हो जाती है और जुकाम होना चालू हो जाता है उनको, ठीक है। तो कहते हैं यार ऐसा क्यों हो रहा है, यार पॉलिन से मुझे एलर्जी है तो मुझे कहीं बाहर जाना पड़ेगा, ठीक है, जब तक ये पॉलिनेशन का टाइम चल रहा है। तो यही सब चीजें हैं जो एक तरीके से एलर्जी कॉज करती हैं, ठीक है। तो you started sneezing, जब नई जगह जाते हो स्नीजिंग, ठीक है, wheezing for no explained reason, आपको पता नहीं है ऐसा क्यों होना चालू हो गया, पर हो जाता है। When you, ठीक है, वांट अवे, जब आप वापस लौट के आओगे तो आप नॉर्मल हो जाओगे, पर क्यों हो रहा है पता नहीं, पर हो रहा है, ठीक है। Did this happen to you, अब आप मैं समझाता हूं, ठीक है। Some of us are sensitive to some particles in the environment, उसके लिए आप सेंसिटिव हो, जब वो सामने आएंगे तो आपकी बॉडी रिस्पॉन्स दिखाएगी, जब वो पार्टिकल सामने आएंगे तो आपकी बॉडी एक अजीब सा रिस्पॉन्स दिखाएगी। देखो इम्यूनिटी इसमें बहुत समझने की है और मतलब क्वेश्चन बहुत ज्यादा आते हैं इम्यूनिटी से, इसलिए इम्यूनिटी बहुत अच्छी तरीके से समझनी है आपको, एक कैंसर समझना है एक, ठीक है। The above mention reaction could be because of allergy. अब एलर्जी कई चीजों की वजह से होती है, पॉलन की वजह से भी हो सकती है, ठीक है, माइट्स की वजह से भी हो सकती है, एटसेट्रा। ये, ये क्या सब क्या है, एलर्जिन्स। मैं समझाता हूं आगे, अब यहाँ चीजें आ जाएंगी, ठीक है। The exaggerated response of the immune system to certain antigen present in environment, इसको हम एलर्जी बोलते हैं, समझना। The, the sub, the substance to which such immune response is produced और कॉल्ड, आप इसको कौन करते हैं, वो सब एलर्जिन्स होते हैं, एलर्जिन्स होते हैं जो इस तरीके का रिस्पॉन्स क्रिएट करते हैं। इनके अगेंस्ट कौन सी एंटीबॉडी बनती है, इनके अगेंस्ट किस टाइप की एंटीबॉडी का फॉर्मेशन होगा, I G G, sorry I G E antibody का फॉर्मेशन होगा, ये एलर्जी के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है। आप समझ रहे हो। आप ये एलर्जिन कौन कौन हो सकते हैं, ये डस्ट भी हो सकती है, पॉलन ग्रेन भी हो सकते हैं, ठीक है, ये एनिमल डेंडर्स यानी एनिमल का जो वो होता है ना, गोबर कहते हैं, वो भी हो सकता है, एटसेट्रा। ये सब एलर्जिन्स हैं, ठीक है। सिम्टम ऑफ एलर्जिक रिएक्शन, इसमें क्या सिम्टम होते हैं लोगों को कंटिन्यू, ठीक है, आंखों से पानी आता है, छींकें आना चालू हो जाती हैं, रनिंग नोज स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, अगर किसी को अस्थमा है, लंग्स से रिलेटेड एलर्जी है तो एस्थमेटिक अटैक पड़ता है। Allergy is due to the release of chemical. अब एलर्जी का कॉज क्या है, हिस्टामिन।
and serotonin. कहां से रिलीज होते हैं histamine and serotonin? Mast cell से, ठीक है, मास्ट सेल। तो जब भी ये एलर्जिन आपकी बॉडी के अंदर जाते हैं तो इनका इंटरेक्शन मास्ट सेल से होता है। मास्ट सेल की सरफेस पर लगे हुए आईजीई एंटीबॉडी से होता है, तो मास्ट सेल फटते हैं और फटने से हिस्टामिन और सीरोटोनिन निकलते हैं, जिसके रिस्पॉन्स में एलर्जिक यानी बॉडी में रेडनेस आ जाती है, स्वेलिंग आ जाती है, इन्हीं की वजह से होता है ऐसा, ठीक है। ठीक है, cause of allergy, the patient is exposed to injected, uh, with a very small dose of possible allergens, हाँ, and the reaction studied, ठीक है। अगर आपने थोड़े से ही पॉलिन, मैं कोई भी एलर्जिन इंड्यूस करता हूँ और रिएक्शन स्टार्ट हो जाएगी तो आप समझो उसके अगेंस्ट एलर्जिन है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एंटी हिस्टामिन आप दे सकते हो, एड्रेनालिन दे सकते हो, नॉर एड्रेनालिन दे सकते हो, सिर, ठीक है, स्टेरॉइड्स दे सकते हो। ये आपकी एलर्जी को सप्रेस करने का काम करते हैं। मतलब एक तरीके से जब भी आपको एलर्जी हो रही है तो आप इम्यूनो सप्रेसिव ड्रग दे दो। अब इम्यूनो सप्रेसिव के अंदर भाई या तो एंटी हिस्टामिन दे सकते हो या एड्रेनालिन, नॉर एड्रेनालिन दे सकते हो, ठीक है। ये एक तरीके से, अ, इम्यूनिटी सप्रेसर का काम, का, काम करते हैं, ठीक है। However modern day lifestyle the resulted in lowering of immunity and more sensitive to the allergens. जैसे आज की डेट में क्या कर रहे हैं, ठीक है, आप क्या करते हो, बच्चों को बाहर खेलने नहीं देते, बच्चे घर में ही रहते हैं, ठीक है। या आपने देखा होगा कि बच्चे को एसी घर, एसी कार, एसी स्कूल, तो बच्चा नेचुरल एनवायरनमेंट के कांटेक्ट में नहीं आ रहा, और अचानक से जिस दिन उसको आना पड़ेगा ना तो बॉडी एक अजीब सा रिस्पॉन्स करेगी, आप समझ रहे हो, इसको एलर्जी बोलते हैं। तो आप जितना बॉडी को सेंसिटिव बनाओगे उतनी ही एलर्जी के चांस ज्यादा बनेंगे। तो बॉडी जितना एनकाउंटर करेगी इन फॉरेन पार्टिकल के, इनके अगेंस्ट, उतना बॉडी के अंदर रेजिस्टेंस पावर आएगी, उतना बॉडी का इम्यून सिस्टम उनको पहचानेगा और एलर्जी की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो रिड्यूस होगी, सिंपल सी बात, ठीक है। ओके चलो अब बात है ऑटो इम्यूनिटी, एक लाइन में खत्म करता हूं। अपने हुए पराए, जब अपने अपनों के खिलाफ काम करना चालू कर देते हैं, अपने अपनों के खिलाफ काम करना चालू कर देते हैं, तो इसी को बोलते हैं ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, जिसके अंदर आपकी बॉडी की अपनी एंटीबॉडी अपने ही एंटीजन के खिलाफ हो जाती हैं, इसको बोलते हैं ऑटो इम्यूनिटी, ठीक है, auto immune disease, auto immunity, ठीक है। और एक एग्जांपल ध्यान रखना ऑटो इम्यूनिटी का, रूमेटॉइड आर्थराइटिस, इस पर क्वेश्चन बहुत आता है। कौन सी डिसीज है जो ऑटो इम्यूनिटी को रिप्रेजेंट करती है, ठीक है, और एग्जैक्ट इसका मैकेनिज्म किसी को पता ही नहीं है, बट ध्यान रखना कभी-कभी बॉडी अपने ही एंटीजन के अगेंस्ट काम करती है, एंटीबॉडी बना देती है, इसको ऑटो इम्यूनिटी बोलते हैं। रूमेटॉइड आर्थराइटिस का बेहतरीन एग्जांपल है, यहीं से क्वेश्चन बनता है और कहीं से बन ही नहीं सकता, यही सीधा क्वेश्चन यहां से उठेगा।
जरा 2022 में क्वेश्चन आया है, देखना फटाफट क्या होगा इसका रिस्पॉन्स, जरा बताओ फटाफट देख के तेजी से। Autoimmune disorder is a condition where body defense mechanism recognize its own cell as foreign bodies. Statement second देखो, rheumatoid arthritis is a condition where body does not attack self cell. क्या लगाओगे इसका? Rheumatoid arthritis is a condition where body does not attack self cell. Statement first कैसा है, करेक्ट या incorrect? C, C statement first correct, but statement second incorrect. Yes, ये तो डेफिनेशन दे ही रखी है NCERT में। और भाई यहाँ डज नॉट नहीं होगा, डज नॉट नहीं होगा, अटैक करती है। It is a example of auto immunity, इसमें क्वेश्चन आता है हमेशा, ठीक है। तो एग्जाम्पल आएगा, इसका आंसर आएगा थर्ड, बिल्कुल सही। Next, immune system in our body, ये एक लाइन का है। इम्यून सिस्टम को आप दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, ठीक है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। बस दो लाइन में खत्म होता है, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन और secondary lymphoid organ. Primary lymphoid organ क्या होते हैं? जहाँ पर ध्यान रखना है, जहाँ पर formation and maturation of lymphocyte, जहाँ पर लिम्फोसाइट का फॉर्मेशन मैच्योरेशन होगा प्राइमरी है, और जहाँ पर इंटरेक्शन होगा, जहाँ पर इंटरेक्शन होगा वो सेकेंडरी है। प्राइमरी में दो एग्जांपल आएँगे, ध्यान रखना है आपको, एक तो, अ, बोन मैरो और दूसरा एग्जांपल ध्यान रखना है बोन मैरो के अलावा, ठीक है, थाइमस। बोन मैरो के अंदर सारे के सारे, बोन मैरो में सारे लिम्फोसाइट का फॉर्मेशन होता है, पर थाइमस के अंदर, ठीक है, थाइमस के अंदर ध्यान रखना है आपको टी लिम्फोसाइट का मैच्योरेशन होता है, यस, ठीक है। इसके अलावा remaining all are, remaining all are secondary lymphoid organ, ठीक है।
Remaining all, बचे हुए सारे के सारे सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में आएँगे, चाहे वो टॉन्सिल्स हो, ठीक है, पेयर्स पैचेस हो, स्प्लीन हो, एटसेट्रा, सब के सब इसी में आएँगे, ठीक है। इसमें थाइमस की पोजीशन पर क्वेश्चन आएगा, थाइमस ध्यान रखना है, ये प्राइमरी है सेकेंडरी है, ये क्वेश्चन बन सकता है बस। Lymphoid organ, bone marrow, thymus, we are ठीक है, ठीक है, सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन, ठीक है, location of various lymphoid organ, the bone marrow is the main lymphoid organ where all blood cell include lymphocyte produce, ठीक है। हाँ, ये क्वेश्चन, एक क्वेश्चन बनता है, the thymus is a lobed organ located near heart, beneath किस किस के बीच में होता है, ब्रेस्ट बोन। कैसे? थाइमस होती है, लोब्ड स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, हार्ट के आगे होती है और ब्रेस्ट बोन यानी स्टर्नम के पीछे होती है। हार्ट के आगे और ब्रेस्ट बोन स्टर्नम के पीछे, दोनों के बीच में होती है। लोब्ड स्ट्रक्चर है, इरेगुलर स्ट्रक्चर होता है। जैसे जैसे एज बढ़ती है थाइमस का साइज रिड्यूस होता है, इसलिए ओल्ड पर्सन की इम्यूनिटी कंपेरेटिव यंग पर्सन कम होती है और छोटे बच्चे की इम्यूनिटी उतनी ही ज्यादा होती है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना इसका स्ट्रक्चर। चलो ठीक है, और तो खास इसमें कुछ ऐसा है नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है माल्ट, ठीक है। जैसे कोई ह्यूमन है, ह्यूमन की ये इंटेस्टाइन है, स्टमक हो गया, ये उसकी गट हो गई। ह्यूमन की गट के अराउंड म्यूकोसा, म्यूकोसा में मिलने वाले कुछ लिम्फॉइड ऑर्गन होते हैं, सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन, इनको माल्ट बोलते हैं। MALT, mucosa associated, M A L T, MALT, mucosa associated lymphoid tissue, ठीक है, M A L T, mucosa associated lymphoid tissue. ये टोटल लिम्फॉइड टिश्यू का 50% अकेले यही होते हैं। टोटल लिम्फॉइड टिश्यू का 50% अकेले माल्ट होते हैं, ध्यान रखना भाई। लिम्फॉइड, सेकंड लिम्फॉइड ऑर्गन के अंदर माल्ट भी आते हैं, पेयर्स पेचेस भी आते हैं, टॉन्सिल्स भी आते हैं, स्प्लीन भी आता है, एटसेट्रा, ठीक है, लिम्फ नोड्स भी आते हैं। तो टोटल को मिला दिया जाए ना, उसका अकेले 50% आपकी गट की म्यूकोसा में मिलने वाले लिम्फॉइड टिश्यू, जिनको माल्ट बोलते हैं, muco, mucosa associated lymphoid tissue, अकेले यही 50% होते हैं, ये ध्यान रखना है। ये NCERT की लाइन neet में पूछी गई है।
बस समझ में आया नहीं आया? क्वेश्चन भी आपके सामने पूछा गया क्वेश्चन है। माल्ट कॉन्स्टिट्यूट अबाउट, 17 में आया वो क्वेश्चन है, present of the lympha tissue in human body, तो आप समझ में समझ गए होंगे 50%, 50%। नेक्स्ट अब बात करेंगे AIDS, acquired immuno deficiency syndrome. Immunity वाला पार्ट हमारा खत्म होता है, एड्स मैं कराता हूं, बहुत बड़ा नहीं है, 15 मिनट का एड्स, एड्स है, ठीक है। हाँ, कैंसर थोड़ा समझने का है, एड्स बहुत ज्यादा टिपिकल नहीं है। एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, समझना मेरी बात, ये लॉस एंजल्स का केस है, ठीक है। लॉस एंजल्स में सारे के सारे होमोसेक्सुअल, अ, दम मारो दम, समझना, समझ में आ गया होगा, ड्रग इंजेक्ट कर रहे थे, सबके अंदर एक कॉमन डिसीज थी, सबका इम्यून सिस्टम सप्रेस हो रहा था। अब सप्रेशन का कारण नहीं पता था, ठीक है। उनके लंग्स में खास प्रकार की फंगस का इंफेक्शन था, इसको कपोसी सार्कोमा बोलते हैं, ठीक है। और मतलब बहुत सारी दिक्कतें थी, तो साइंटिस्ट समझ ही नहीं पाया एक्चुअल में दिक्कत क्या हो रही है, इसकी वजह से दिक्कत हो रही है या जो इम्यूनिटी वीक हो रही है उसकी वजह से ये दिक्कत हो रही है, नहीं समझ पा रहे थे। तो वहीं से कहानी चालू हुई है, ठीक है। तो बेसिक चीजें हैं, the the word AIDS आया कैसे, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, एक्वायर्ड क्योंकि ये आप किसी और से एक्वायर करते हो, इम्यूनो डेफिशिएंट जिसमें इम्यूनिटी कमजोर हो जाती है, सिंड्रोम, सिंड्रोम का मतलब इसमें कोई एक बीमारी नहीं होती, it is a group, group of infection. सोचो आपकी जो बॉडी है, समझना मेरी बात, जो आपकी बॉडी है, समझने की कोशिश करना, उस, उसके अंदर कोई गेट कीपर है, अगर किसी कारण से गेट कीपर बॉडी से हटा दिया जाए, गेट कीपर को बॉडी से हटा दिया जाए, फिर क्या होगा, बॉडी को धर्मशाला बन जाएगी, कोई भी एंटर करेगा। तो हमारी बॉडी में जो टी लिम्फोसाइट होते हैं ना, वो बॉडी का मतलब कह सकते हो गेट कीपर है, मतलब आपकी बॉडी के पूरे इम्यून सिस्टम को कंट्रोल करते हैं। एचआईवी सिर्फ उन हेल्पर टी सेल को ही मारता है जिससे पूरी बॉडी का इम्यून सिस्टम आपका बेकार हो जाता है, जिसकी वजह से दिक्कतें आती हैं। एक मिनट, ठीक है, जिसकी वजह से दिक्कतें आती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर रहा हूं डिसीज क्या है, acquired immuno deficiency syndrome. Acquired जो हम एक्वायर करते हैं, इम्यूनो जिसमें आपका प्रतिरोधक तंत्र इम्यूनिटी सप्रेस होता है, syndrome is a group of infection, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा, means deficiency of immune system acquired during the life time, syndrome समझ में आ गया, it is a group of infection, ठीक है। एड्स फर्स्ट जो रिपोर्ट हुआ था ना, ये क्वेश्चन आता है 1981 में हुआ था, ये क्वेश्चन पूछा जाता है।
One nine eight one, ये नहीं भूलना है आपको, डेटा आपको याद रखना है बस, ठीक है। लॉस एंजल्स का केस था, बता दिया मैंने। और अब तक करीब कहा जाए मोर देन, मतलब बहुत ज्यादा, ठीक है, मोर देन 25 मिलियन लोगों की डेथ हो चुकी है। मोर देन बोला हूं मैं, इतने नहीं बोला, ठीक है। AIDS is caused by the human immunodeficiency virus, HIV causing agent है एड्स का, ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस एक ऐसा वायरस है जो आपकी बॉडी की इम्यूनिटी को घटा देता है, ठीक है। Members of group of virus called retrovirus, और एक तरीके से रेट्रोवायरस है, आरएनए वायरस को रेट्रोवायरस बोलते हैं, ठीक है। रेट्रोवायरस का मतलब है RNA virus, R N A virus, RNA virus को हम रेट्रोवायरस बोलते हैं। इसको मैं थोड़ा डायग्रामेटिकली समझा देता हूं। ये है H I V, H I V. और एच आई वी की बात की जाए ना तो खास टाइप का वायरस है, इसमें प्रोटीन का एक एनवेलप होता है, लिपिड, सॉरी, लिपिड का एक एनवेलप होता है, लिपिड एनवेलप लिख दिया है मैंने, लिपिड एनवेलप, और साथ में प्रोटीन के दो कैप्सिड होते हैं, capsid of protein, capsid of protein, एक पी वन सेवन आउटर वाला होगा और एक पी ट्वेंटी फोर सबसे इनर वाला कैप्सिड होगा, समझ रहे हो। ये प्रोटीन के कैप्सिड होते हैं। तो ध्यान रखना है, एक लिपिड का एनवेलप होता है, दो प्रोटीन के कैप्सिड होते हैं, और इस लिपिड एनवेलप के अंदर कुछ ग्लाइकोप्रोटीन्स लगे होते हैं, ऐसे ऐसे स्पाइक्स लगे हुए हैं, स्पाइक्स पूरे इस एनवेलप में इस तरीके से स्पाइक्स लगे हुए होते हैं, पूरे लिपिड एनवेलप में स्पाइक्स लगे होते हैं इसमें इस तरीके से। इनको ग्लाइकोप्रोटीन 120 बोलते हैं, इस पर क्वेश्चन आता है, glycoprotein 120, very very important, यही इंफेक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। आरएनए वायरस है, बता चुका हूं मैं, आरएनए वायरस है, तो आरएनए के सिंगल स्ट्रैंड आरएनए के दो मॉलिक्यूल होते हैं अंदर, इसमें एंजाइम्स होते हैं, ठीक है, इन कैप्सिड के बीच में कुछ एंजाइम्स होते हैं और इस पर भी लगे हुए होते हैं एंजाइम्स, ठीक है। इसको तो आप बोलोगे यहाँ पर प्रोटीएज, प्रोटीएज एंजाइम, जो अंदर दिख रहे हैं ना वो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज है, और एक एंजाइम और दिख रहा होगा आपको, इसको इंटीग्रेज बोलेंगे। ये तीन एंजाइम ध्यान रखने हैं तो क्वेश्चन आएगा एंजाइम्स एंजाइम्स। तो फिर से बोल रहा हूं, प्रोटीएज, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज और integrase. Protease, reverse transcriptase, integrase, तीन एंजाइम होते हैं, ठीक है। यहां पर टू मॉलिक्यूल होते हैं सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए के, two molecule of single stranded RNA, ठीक है। बस तीन एंजाइम हो गए। अब ग्लाइकोप्रोटीन 120, ये जो सेल दिख रही है ना, ये मैक्रोफेज हो सकती है, मैक्रोफेज या, या और क्या हो सकते हैं, टी फोर सेल्स हो सकते हैं। मैक्रोफेज और टी फोर सेल ही क्यों होते हैं? क्योंकि इनकी सरफेस पर खास टाइप के रिसेप्टर्स होते हैं। क्या बोलते हैं इनको? C D four receptor. Glycoprotein 120 और C D four receptor responsible for infection, responsible for infection. बस क्वेश्चन यहां से बनेगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। आपसे पूछा जाए कि एचआईवी, ये एचआईवी का डायग्राम है, एच आई वी, ठीक है। एचआईवी में स्ट्रक्चर पूछेगा तो आप बोलोगे एक लिपिड का एनवेलप होता है, एक लिपिड का एनवेलप होता है, दो प्रोटीन के कोट होते हैं, दो प्रोटीन के कोट होते हैं, कैप्सिड बोलेंगे इसको। इनके अंदर दो सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होते हैं, तीन एंजाइम होते हैं, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, इंटीग्रेज और प्रोटीएज। क्लियर है बिल्कुल, यहां तक कोई डाउट नहीं होगा। एचआईवी जो इंफेक्शन करता है उसके लिए इसके एनवेलप में मिलने वाले ग्लाइकोप्रोटीन 120 रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये उन्हीं सेल में इन्फेक्ट करता है जिनकी सरफेस पर खास टाइप के रिसेप्टर्स होते हैं। कौन से रिसेप्टर? C D four molecule. और सी डी फोर मॉलिक्यूल ओनली दो प्रकार की कोशिकाओं के सरफेस पर होते हैं, या तो मैक्रोफेज, ठीक है, या टी फोर सेल। क्लियर है? मैक्रोफेज या टी फोर सेल। इसलिए एचआईवी का इंफेक्शन या तो मैक्रोफेज में होगा या टी फोर सेल्स में होगा। आई या नहीं आई? आई बेटा बीएमएस।
यस या नो? CD four yes. यार आग की जरूरत है, तेजी से आग लगा दो एक बार। यस, बहुत बढ़िया, सुपर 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 जबरदस्त, ठीक है। तो ये वाली बात तो क्लियर हो गई। अब बात आती है इसकी लाइफ साइकिल। एक्चुअल में एचआईवी की लाइफ साइकिल होती कैसे, कैसे एंटर करता है। बहुत बढ़िया, सुपर जबरदस्त, ठीक है। हाँ बेटा, एचआईवी एंटर कैसे करता है, मतलब मैं जितनी लाइनें करा रहा हूं ना वो मेन लाइन से जहां से क्वेश्चन उठते हैं। आप PYQ लगाओ, कुछ भी लगाओ, आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो ये जो सेल दिख रही है ना, ये दिखा रखी है हमने, मैक्रोफेज है, it is a macrophage, macrophage, हम्म, ठीक है, फेज। तो मैक्रोफेज है बेटा, it is a factory of HIV, इसको कह सकते हैं फैक्ट्री, HIV। Macrophage को एचआईवी की फैक्ट्री बोल सकते हो। क्यों बोल सकते हो सर? क्योंकि जब एचआईवी मैक्रोफेज में एंटर करता है ना, तो मैक्रोफेज को नुकसान नहीं होता कोई भी, ठीक है। मैक्रोफेज को कोई दिक्कत नहीं होती जब एचआईवी, हाँ, एचआईवी मैक्रोफेज के अंदर एंटर करता है, सब कुछ ठीक तो है, हाँ। पर अगर ये टी लिम्फोसाइट के अंदर एंटर करेगा ना, टी लिम्फोसाइट का नंबर कम हो जाएगा, ठीक है। तो टी लिम्फोसाइट का नंबर कम हो जाएगा अगर ये टी लिम्फोसाइट के अंदर एंटर करेगा तो। इन केस ऑफ टी, अगर मैं टी लिम्फोसाइट की बात करता हूं, T lymphocyte specially T helper cell, ये ध्यान रखना है, एक नॉर्मल और इन्फेक्टेड, एक इन्फेक्टेड ह्यूमन है, एक नॉन इन्फेक्टेड ह्यूमन है। जो नॉन इन्फेक्टेड ह्यूमन होता है ना, उसमें टी लिम्फोसाइट का नंबर जो कितना होता है, लगभग होगा 1200 पर एम एम क्यू, और इन्फेक्टेड पर्सन में लेस देन, लेस देन 200 पर एम एम क्यू। जैसे लेस देन 200 होता है ना, यहां से सिम्टम of H I symptom of AIDS, acquired immunodeficiency syndrome start हो जाएंगे। ये ध्यान रखना भाई, मैक्रोफेज तो फैक्ट्री ऑफ एचआईवी है, ये इनकी नंबर कम नहीं होता, इनका नंबर कम नहीं होता। It is a factory of HIV, macrophage का नंबर कभी कम नहीं होता, ध्यान रखना, ठीक है। पर अगर मैं टी लिम्फोसाइट की बात करता हूं ना, तो इनका नंबर कम हो जाता है, क्योंकि नॉन इन्फेक्टेड पर्सन के अंदर इनका जो नंबर है वो लगभग 1200 पर एम एम क्यू रहता है, पर इन्फेक्टेड ह्यूमन के अंदर इसका नंबर लेस देन 200 पर एम एम क्यू रह गया ना, तो डिफरेंट टाइप के symptom of AIDS, acquired immunodeficiency के सिम्टम है, अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन, वो होने चालू हो जाते हैं, ठीक है। तो बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन थी, तो ध्यान रखना। तो सबसे पहले क्या होता है, रिट्रोवायरस, आरएनए वायरस को रिट्रोवायरस बोलते हैं। ये इसकी सरफेस पे कौन से प्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन 120 और यहाँ सी डी फोर रिसेप्टर, ठीक है, यहां पर 120 और इसके सी डी फोर, ये दोनों इन्फेक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे, ध्यान रखना है, ठीक है। तो कैप्सिड तो बाहर ही रह जाएगा, अंदर नहीं जाएगा। प्रोटीन अंदर जाएगी, प्रोटीएज एंजाइम प्रोटीन के टुकड़े टुकड़े कर देंगे, प्रोटीएज प्रोटीन को तोड़ देंगे, प्रोटीएज, प्रोटीएज ने प्रोटीन के ब्रेक डाउन कर दी। अब आ गया आरएनए फ्री फॉर्म में, ठीक है। ये क्या है, वायरल आरएनए, वायरल आरएनए अब अंदर आ चुका है फ्री फॉर्म में। अब viral RNA reverse transcriptase enzyme की हेल्प से, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम की हेल्प से डीएनए बनाएगा, वायरल डीएनए, वायरल डीएनए। और ये वायरल डीएनए सीधे होस्ट के डीएनए के साथ जुड़ जाएगा। अब होस्ट अपनी प्रोटीन बनाएगा, साथ में वायरल प्रोटीन भी तो बनेगी। पहले वायरल आरएनए बनेगा, ये क्या है, वायरल आरएनए, वायरल आरएनए। कुछ वायरल आरएनए वायरस को बनाने में यूज करेंगे, कुछ वायरल आरएनए वायरस की प्रोटीन को बनाने में यूज करेंगे, और वायरस धीरे से बाहर निकलना चालू हो जाएगा। समझ रहे हो ना? हाँ, जब भी एचआईवी उन सेल को, ये कौन सी सेल है, मैक्रोफेज हो सकते हैं या टी लिम्फोसाइट हो सकते हैं, और टी लिम्फोसाइट को हम टी फोर सेल भी बोलते हैं, इनको टी फोर सेल भी बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि सी डी फोर रिसेप्टर्स होते हैं इनके पास, इसलिए इनको टी फोर सेल बोलते हैं। समझ रहे हो ना? एक मिनट यार, बंद ही करते हैं उसको।
चलो ठीक है, समझ गए ना? हाँ, यहाँ तक समझ में आ गया होगा। रेट्रोवायरस आरएनए वायरस जब अटैक करेगा तो जो इसका लिपिड का एनवेलप बाहर रह जाएगा। इन्फेक्शन के लिए इन दोनों की रिक्वायरमेंट होगी। प्रोटीन का ब्रेकडाउन हो जाएगा, प्रोटीएस की हेल्प से आरएनए फ्री फॉर्म में आ गया। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज आरएनए से डीएनए बनाएगा। ये डीएनए इंटीग्रेज की हेल्प से, किसकी हेल्प से? इंटीग्रेज। तीनों एंजाइम का फंक्शन समझ में आ गया। प्रोटीएज ने प्रोटीन तोड़ी, ट्रांसक्रिप्टेज ने डीएनए से आरएनए से डीएनए बनाया, इंटीग्रेज ने इसको इंटीग्रेट कर दिया। अब डीएनए से आरएनए बनेगा, कुछ आरएनए तो डायरेक्टली वायरल आरएनए आरएनए की फॉर्म में रहेंगे, कुछ आरएनए प्रोटीन बना देंगे वायरस की, और वायरस बाहर निकलना चालू हो जाएगा। तो ये ध्यान रखना है, ये पूरी इसकी लाइफ साइकिल है कि किस तरीके से ये मतलब एंटर करता है, कैसे बाहर निकलता है, पूरा मैंने बता दिया यहाँ पर। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना है सेक्सुअल, ये तो बेसिक बातें हैं, कैसे इन्फेक्शन होता है, ठीक है, ये सब पता ही है आपको। ब्लड फ्लूइड कांटेक्ट में आने की वजह से होता है। मेन चीज ध्यान रखनी है आपका, इसका जो इन्फ, जो, जो पीरियड होता है ना, इंक्यूबेशन पीरियड बहुत लंबा होता है, बहुत लंबा। यानी अगर आज इन्फेक्शन हुआ है ना तो सिम्टम इसके पांच से दस साल बाद आएंगे। सोचो, पता ही नहीं चलेगा कहां किसकी वजह से दिक्कत आ रही है, ठीक है, क्योंकि इसका इंक्यूबेशन पीरियड बहुत लंबा है। ये बेसिक बातें बता दी हैं कि ये इन्फेक्शन किन लोगों से होता है, ठीक है, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से होता है, जो मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर यूज करते हैं, ठीक है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन की वजह से भी हो सकता है। अगर किसी मदर को, किसी मदर को एचआईवी इन्फेक्शन है और वो बेबी कंसीव करती है तो ये वायरस प्लेसेंटा से फीटस के अंदर भी पहुंच जाता है। तीन तरीके से इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। चलो, after getting into the body of person the virus enter into macrophage where RNA genome, जो मैं लाइफ साइकिल पूरी बता चुका हूं मैं आपको, ठीक है। अरे फिर से रिपीट कैसे हो गया ये, ओहो रिपीटेशन हुआ है इसका तीन बार, दो बार, ठीक है। लाइफ साइकिल आ चुकी है इसकी, हाँ अब आ जाओ, ठीक है। Lymphocyte in the body of the infected person during this period the person suffer from, ठीक है, बाउट्स ऑफ फीवर, रुक रुक के उसको फीवर आएगा, सिम्टम की बात कर रहा हूं, डायरिया हो जाएगा उसको, उसका वेट लॉस होगा due to decrease in number of helper T lymphocyte. कितना डिक्रीज हो जाएगा, बारह सौ से दो सौ रह जाएगा। The person start suffering from infection.
ठीक है, डिफरेंट टाइप के इन्फेक्शन उसके स्टार्ट हो जाएँगे, ठीक है। अब वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकते हैं, जैसे माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, अक्सर कर यही होता है, ठीक है। डिफरेंट टाइप के वायरस इन्फेक्शन भी हो सकते हैं, फंगस भी इन्फेक्शन कर सकती है, ठीक है। इसके अलावा कुछ पैरासाइट होते हैं जैसे टॉक्सोप्लाज्मा, इस पर क्वेश्चन आया हुआ है, ये भी इन्फेक्शन करता है क्योंकि अब वो बॉडी डिफरेंट टाइप की पैथोजन की धर्मशाला बन चुकी है, यानी कोई भी आएगा और उसमें सरवाइव कर जाएगा, कोई भी आएगा, क्योंकि उसका इम्यून सिस्टम पूरा का पूरा बर्बाद हो चुका है, ठीक है। तो चेक करने के लिए आप कौन सा टेस्ट यूज करोगे? अलाइजा। एड्स को चेक करने के लिए आप कंफर्मेसी टेस्ट अलग होता है और इनिशियल जो टेस्ट करते हैं वो अलग होता है, ठीक है। इसको अलाइजा बोलते हैं, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट ऐसे। इस टेस्ट को डिटेल में मैं कराता हूं बायोटेक्नोलॉजी के अंदर, ठीक है। और कंफर्मेशन के लिए वेस्टर्न ब्लॉटिंग करेंगे, वो मैं आगे कराऊंगा ही। Immunodeficiency is protected himself against this infection. A widely used diagnostic test, कौन सा टेस्ट यूज करते हैं? ELISA, enzyme linked immunosorbent assay, ठीक है। बस इसमें ध्यान रखना है कि इसका कंप्लीटली क्योर अभी तक नहीं है, ठीक है। बस आप लाइफ थोड़ी सी बढ़ा सकते हो एंटी रिट्रोवायरल ड्रग दे करके, बस लाइफ बढ़ा सकते हो एंटी रिट्रोवायरल ड्रग दे करके, पर आप मतलब sir prolong the life of patient but can not prevent death. वैसे तो भाई डेथ को तो कोई रोक नहीं सकता भाई, जिसने जन्म लिया है मृत्यु तो उसकी आनी ही है, पक्की बात है। पर मतलब ऐसा नहीं है कि कोई दवाएँ दे करके आप वायरस के इन्फेक्शन से जो डेथ हो रही है उससे बचा लो, नहीं। बस आप थोड़े लाइफ मतलब जहाँ पाँच साल है वहाँ आप छः सात साल कर सकते हो, आठ साल कर सकते हो, यही है। और वैसा कोई और तरीका नहीं है इसका, समझ रहे हो ना मेरी बात। पूरा कंप्लीट प्लानर आपको मिल जाएगा, टेंशन मत करो, पूरा कंप्लीट प्लानर, ठीक है। अभी इसलिए नहीं दिया क्योंकि होली की छुट्टियां आएँगी, ठीक है, तो बच्चे ट्रैवल भी करेंगे इधर से उधर, उधर से इधर, ठीक है। तो अभी आपको हम पूरा कंप्लीट प्लानर दे देंगे जिसमें आपको पूरा शेड्यूल मिल जाएगा, ठीक है। वैसे मैं अपना बता दूँ, मैं पूरा का पूरा NCERT को फॉलो कर रहा हूं इस चैप्टर के बाद, ठीक है। सेम पूरा मैं ब्रीथिंग से स्टार्ट करूंगा, ठीक है, एनिमल किंगडम तक पूरा इलेवेंथ कराऊँगा, ऐसे ही ट्वेल्थ ह्यूमन रिप्रोडक्शन से स्टार्ट करूंगा और इवोल्यूशन पे खत्म कराऊँगा। ये चैप्टर मैंने पहले ऐड करा दिया है, ठीक है, समझ रहे हो क्यों? क्योंकि मैंने बताया था कारण, ठीक है, क्योंकि क्रैश कोर्स के बच्चों का चैप्टर छूट गया था, वो मुझे कराना था, तो मैंने बोल दिया था कि यूट्यूब पर जिस दिन आऊँगा उस दिन यही चैप्टर लेकर के आऊँगा। क्लियर है? हाँ, तो can not prevent death which is, चलो प्रिवेंशन ऑफ एड्स, तो उसमें भी कुछ नहीं है। एक नैको की टीम है, नैको, ध्यान रखना है आपको। एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन होती है, कुछ नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन भी होती है नैको, ठीक है। NACO national AIDS control organisation, ये गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। इसके अलावा डिफरेंट टाइप के एनजीओज काम कर रहे हैं, it is a non government organisation. बस यही दो लोग काम कर रहे हैं इसके ऊपर। देखो मैं बताऊं, एक ही तरीका है अवेयरनेस। एड्स फैलता है ब्लड के या बॉडी फ्लूइड के कांटेक्ट करने से, टच करने से, साथ सोने से, साथ खेलने से, साथ खाने से एड्स नहीं फैलता। बिना फ्लूइड के टच करे, मतलब फ्लूइड का कांटेक्ट ना हो, किस करने से एड्स नहीं फैलता। पर फ्लूइड कांटेक्ट में नहीं आना चाहिए, पहले बोल दे रहा हूं। किसी भी तरीके से अगर बॉडी फ्लूइड कांटेक्ट में आता है पेशेंट के तो एड्स फैल सकता है। एड्स क्या है? हेपेटाइटिस फैल सकता है, ठीक है, समझ रहे हो? हाँ, बस ये ध्यान रखना है। तो इसके लिए ध्यान रखना है अवेयरनेस, ठीक है, और कुछ भी नहीं है इसके लिए, ठीक है। तो ठीक है, about AIDS, WHO has started a number of program to prevent the spreading of HIV infection. बहुत सारे प्रोग्राम चल रहे हैं। मेकिंग अब ब्लड, जब भी समझो कोई ऐसा पेशेंट है जिसको ब्लड कैंसर है, उसको टाइम टू टाइम ब्लड की रिक्वायरमेंट होगी, तो बस ये ध्यान रखना है कि ब्लड के थ्रू भी इसके स्प्रेडिंग के चांस हैं। मदर अगर प्रेग्नेंट है तो बच्चे में उसके थ्रू जाने की पूरी पूरी प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। हाँ, ठीक, safe from the HIV, ensuring use of only disposable, disposable needle use करनी चाहिए। जनरल अवेयरनेस है, ठीक है, और जनरल अवेयरनेस प्राइवेट हॉस्पिटल्स में, ठीक, क्लिनिक्स फ्री, ठीक है, कॉन्डोम्स यूज करने चाहिए, controlling the drug abuse, safe sex, promoting regular checkup for the HIV and susceptible population are some such type of, ठीक है, मतलब सिंपल सी बात दे रखी है। चलो भाई, ये समझने का है कैंसर, कैंसर समझने का है। मैं गैप दूंगा आपको कैंसर के लिए पांच मिनट का। सात बजे मैं आ रहा हूं, पांच मिनट का गैप दे रहा हूं, ओनली फाइव मिनट। सात से नौ लगातार क्लास चलेगी, सेवन टू नाइन, दस मिनट का भी ले सकते हो, सात पांच तक का देता हूं मैं गैप, ठीक है, ठीक है। अब मैं स्टार्ट करूंगा कैंसर को कितने बजे, तुम भी थोड़ा गैप ले लो, मैं पानी का एक घूंट पी लेता हूं, ठीक है। सात पांच पर हम क्लास को अगेन स्टार्ट करते हैं, क्लियर है बिल्कुल? अगेन कोई डाउट? हाँ, सात पांच पे।